हरे कृष्णा। Bhagwad Gita के अठारहवें और अंतिम अध्याय में आपका स्वागत है। तो इस अध्याय का नाम है मोक्ष संन्यास योग और आ, ये Bhagwad Gita का आ, अंतिम अध्याय है। तो इसमें हम जानेंगे कि आखिर Bhagwad Gita में भगवान का अंतिम संदेश क्या है। इतनी सारी चीजें बताने के बाद वास्तव में Bhagwad Gita का अंतिम संदेश क्या है वो हम इसमें जानेंगे। इस अध्याय को आरंभ करते हैं। अर्जुन उवाच संन्यासस्य महाबाहो त्वत्तमिच्छामि वेदितुं त्यागस्य च ऋषिकेश पृथक् केशिनिषूदन। अर्जुन ने कहा, हे महाबाहु, मैं त्याग का उद्देश्य जानने का इच्छुक हूँ और हे केशिनी सूदन, हे ऋषिकेश, मैं त्यागमय जीवन अर्थात संन्यास आश्रम का भी उद्देश्य जानना चाहता हूँ। तो अर्जुन यहाँ पे पूछ रहा है कि वास्तव में त्याग का अर्थ क्या है और किस तरह मैं त्यागमयी जीवन को अपना सकता हूँ। ठीक है, और यहाँ पे केशिनी सूदन बोला गया भगवान को, तो जिन्होंने केशी नाम के असुर का वध किया था। तो आगे हम बढ़ते हैं, त्याग का वास्तविक अर्थ भगवान अभी बताने वाले हैं। Shri भगवान उवाच काम्यानां कर्मणां न्यासं संन्यासं कवयो विदुः सर्वकर्म फल त्यागम प्राहुस्त्यागम विचक्षणा। Shri भगवान ने कहा, अब भगवान क्या बताते हैं त्याग का अर्थ? भौतिक इच्छा पर आधारित कर्मों के परित्याग का को विद्वान लोग संन्यास कहते हैं और समस्त कर्मों के फल त्याग को बुद्धिमान लोग त्याग कहते हैं। तो यहाँ पे भगवान क्या बोलते हैं, त्याग का अर्थ ये नहीं है कि हम सारे कार्य बंद कर दें। त्याग का अर्थ है जो हमारी भौतिक इच्छा के लिए जो कार्य हम करते हैं, यानी इंद्रिय तृप्ति के लिए जो हम कार्य कर रहे हैं, उनका परित्याग वास्तव में संन्यास कहलाता है। ठीक है, तो संन्यास का अर्थ जैसे हम समझते हैं, संन्यास का अर्थ ये नहीं है कि हम सब काम छोड़ दें। ठीक है, संन्यास का अर्थ है कि हम अपनी इंद्रिय तृप्ति के लिए कार्य ना करें। ठीक, और कर्म के जो फल होते हैं उनका त्याग वास्तव में त्याग कहलाता है। ठीक है, तो यहाँ पे भगवान ने त्याग और संन्यास दोनों की परिभाषा दे दी है अर्जुन को। उसके बाद आगे भगवान क्या कहते हैं, कुछ विद्वान घोषित करते हैं कि समस्त प्रकार के सकाम कर्मों को दोषपूर्ण समझकर त्याग देना चाहिए, किंतु अन्य विद्वान मानते हैं कि यज्ञ दान तथा तपस्या के कर्मों को कभी नहीं त्यागना चाहिए। तो भगवान यहाँ पे बताते हैं दो तरीके के लोग हैं। एक जो कहते हैं कि त्याग का अर्थ है सब चीज त्याग दो, ठीक है, सारे कर्म त्याग देना चाहिए। लेकिन दूसरे दूसरे वर्ग के लोग कहते हैं कि हमें सारे कार्य करने चाहिए, यज्ञ दान तथा तपस्या। ठीक है, तो पिछले अध्याय में भी हमने देखा, भगवान ने भी यही संदेश दिया था कि जो भी कार्य हम कर रहे हैं, चाहे यज्ञ हो, दान हो या तपस्या हो, उसको हमें त्यागना नहीं है। कैसे करना है उसको? भगवान को अर्पित करते हुए ओम तत्सत, इस भाव के साथ हमें करना चाहिए। आगे भगवान इसमें बताते हैं, यज्ञ दान तपा कर्म न त्याजम कार्यमेव तत् यज्ञोदानम तपश्चैव पावनानि मनीषिणाम। यज्ञ दान तथा तपस्या के कर्मों का कभी परित्याग नहीं करना चाहिए, उन्हें अवश्य संपन्न करना चाहिए। निसंदेह यज्ञ दान तथा तपस्या महात्माओं को भी शुद्ध बनाते हैं। तो पिछले अध्याय में भी भगवान ये बात बोल चुके हैं और इस अध्याय में भी भगवान ये बात पुनः बोल रहे हैं। तो इसका अर्थ यही है कि हमें यज्ञ दान और तपस्या को त्यागना नहीं है, ठीक है। हमें किस भाव से करना है? ओम तत्सत, यानी भगवान को अर्पित करते हुए करना चाहिए। तो भगवान बोले इस तरह इनका त्याग नहीं करना, क्योंकि यज्ञ दान और तपस्या मनुष्य को शुद्ध बनाती है, ठीक है, अगर वो सही भावना से की जाए। एतन्यापि तु कर्माणि संगम त्यक्त्वा फलानि च कर्तव्यानीति मे पार्थ निश्चितं मतमुत्तमम्। इन सारे कार्यों को किसी प्रकार की आसक्ति या फल की आशा के बिना संपन्न करना चाहिए। हे पृथा पुत्र, इन्हें कर्तव्य मानकर संपन्न किया जाना चाहिए, यही मेरा अंतिम मत है। तो अंत में भगवान बोलते हैं कि कोई भी कार्य त्यागना नहीं, उन्हें अपना कर्तव्य समझकर, ठीक है, अपना कर्तव्य समझकर पूर्ण करना चाहिए, है ना। आगे हम बढ़ते हैं। अब यहाँ पे भगवान ने बहुत ही महत्वपूर्ण बात बोली है श्लोक में। हे महाबाहु अर्जुन, वेदांत के अनुसार समस्त कर्मों की पूर्ति के लिए पांच कारण होते हैं। अब तुम इन्हें मुझसे सुनो। कर्म का स्थान, तो कोई भी कार्य हम करते हैं तो हमको लगता है कि हम ही कर रहे हैं, ठीक है, लेकिन भगवान बोले ऐसा नहीं है। कोई भी कार्य अगर होता है उसके पीछे पांच कारण होते हैं। तो इसमें भगवान बताते हैं, पहला क्या है? कर्म का स्थान। दूसरा है कर्ता, उसके बाद विभिन्न इंद्रियां, चेष्टाएं तथा परमात्मा। ये पांच कर्म के कारण हैं। तो कोई भी कार्य हम करें इसके पीछे पांच कारण होते हैं। सबसे पहला कर्म का स्थान, यानी उसकी परिस्थितियां, ठीक है। तो जैसे कि कोई एग्जाम देने जा रहा है, ठीक है, किसी की परीक्षा है, है ना, तो उसने बहुत तैयारी की, ठीक है, उसने अगर बहुत तैयारी की लेकिन उसकी परिस्थितियां, ठीक है, परीक्षा की परिस्थितियां उसके अनुकूल नहीं है, है ना, और उसका एग्जाम खराब हो गया, तो इसमें उसका दोष नहीं है, उसने तो पूरी तैयारी की थी, है ना। और दूसरा दूसरा जो कारण है वो क्या है? कर्ता, ठीक है। तो कोई भी कार्य अगर होना है उसके लिए परिस्थितियां भी होनी चाहिए, है ना, कर्म का स्थान और कर्ता भी होना चाहिए। उसके बाद हो सकता है कर्ता भी हो, परिस्थितियां भी सही हो, लेकिन विभिन्न इंद्रियां साथ न दे, ठीक है, कर्ता की इंद्रियां उसका साथ न दे, है ना, ऐसा भी हो सकता है। कभी कभी कोई परीक्षा देता है तो बीमार भी हो जाता है, है ना, तो इसमें परिस्थितियाँ भी सही थी, करता भी था, लेकिन उसकी इंद्रियों ने साथ नहीं दिया, तो इस कारण भी कार्य असफल हो सकता है। इसीलिए तीसरा कारण भी महत्वपूर्ण है, इंद्रियाँ। फिर है हमारी चेष्टाएँ, ठीक है। हो सकता है परिस्थितियाँ भी सही हो, करता भी है, उसकी इंद्रियाँ भी सही है, लेकिन उसकी इच्छा नहीं है कार्य करने की, है ना। तो इसके कारण भी वो असफल हो सकता है, ठीक है। और हो सकता है ये सारे कारण हो, लेकिन अंत में जो होता है वो कौन निर्णय लेता है? परमात्मा, ठीक है। तो कोई भी कार्य हम करते हैं, हमें हमेशा ये नहीं सोचना चाहिए कि हमारे कारण ऐसा हो रहा है, ठीक है। तो कई लोग होते हैं उनके साथ कुछ गलत होता है तो वो क्या करते हैं, वो हताश होकर बैठ जाते हैं और उनको लगता है कि शायद मेरे ही कारण ये गलत कार्य हो चुका है, ठीक है। जैसे किसी ने परीक्षा की तैयारी की तो परिस्थितियाँ ऐसी बन गई कि हाँ वो असफल हो गया, उसने पूरी तैयारी की थी, तो ऐसे में वो अपने को दोष देगा और उसके मन में गलत विचार आने लग जाते हैं, ठीक है। तो भगवान इसमें यही बोल रहे हैं, कोई भी कार्य अगर होता है उसके पीछे एक कारण नहीं होता, उसके पीछे पांच पांच कारण है, ठीक है। तो हमें इनके बारे में जानना होगा, है ना। और जो इनके बारे में जान लेता है उसके मन में कभी भी अहंकार या फिर गलत विचार नहीं आएंगे, ठीक है। क्योंकि भगवान पहले ही तीसरे अध्याय में बता चुके हैं, अहंकार विमूढ़ात्मा कर्ता अहमिति मन्यते। जो ये मानता है कि मैं ही करता हूँ, ठीक है, उसके अंदर अहंकार है, है ना। तो इसमें उदाहरण भी दिया गया, जैसे कि अगर किसी को बिल्डिंग बनानी है, ठीक है, एक बिल्डिंग बनानी है, तो सबसे पहले क्या होता है, उसके लिए स्थान चुनते हैं, है ना, कि कहाँ पे वो बिल्डिंग बनेगी, तो पहला कारण। उसके बाद कर्ता, कौन उस कार्य को करेगा, कौन वो आ, बिल्डिंग बनाएगा, ठीक है। तो उसमें क्या है, उसमें जैसे इंजीनियर हो गए, है ना, और लेबर हो गए, और बहुत सारे कर्ता हैं उसमें। उसके बाद उनकी इंद्रियां, ठीक है, उसके बाद उनकी इच्छाएं कि इसको कैसे बनाना है, वो पूरी प्लानिंग करते हैं, ठीक है। तो आपने देखा होगा सिविल इंजीनियर पूरा मैप बनाते हैं, है ना। हमें ये सारी चीजें तो पता है, ठीक है, ये चार चीजें सबको पता है, लेकिन हमें एक लास्ट जो अंतिम चीज है जो इसके पीछे है, सर्व कारण कारण, वो कौन है? परमात्मा, ठीक है। तो परमात्मा जब तक साइन नहीं करते फाइल पे, तब तक वो आगे नहीं बढ़ती, है ना। तो किसी भी कार्य के होने के लिए पांच कारण चाहिए, ठीक है। तो परमात्मा हाँ, जो अंतिम अनुमति देता है वो कौन होता है? परमात्मा, ठीक है। तो इस तरह पांच कारण भगवान ने बताए, और अभी भगवान इन्हीं को बताएंगे कि किस तरह तीन गुणों के कारण ये प्रभाव हो, प्रभावित होते हैं। अतएव जो इन पांच कारणों को ना मानकर अपने आप को ही एकमात्र कर्ता मानता है, वह निश्चय ही बहुत बुद्धिमान नहीं होता और वस्तुओं को सही रूप में नहीं देखता। तो जैसे कि हमने पहले भी चर्चा की कि जो ये मान ले कि सारे जो भी कार्य हम कर रहे हैं उसका एक कारण मैं ही हूँ, तो वास्तव में उसे ज्ञान नहीं है और इसे उसका अहंकार कह सकते हैं, ठीक है, अहंकार विमूढ़ात्मा। तो जिसको पता लग जाता है कि वास्तव में जो कार्य हो रहा है उसके पीछे पांच कारण है, वही वस्तुओं को सही रूप में देख सकता है। तो उसके बाद भगवान बताएंगे कि किस तरह ये सारी चीजें जो अभी तक हमने बताई वो तीन गुणों से प्रभावित होती है। तो भगवान क्या बोलते हैं, ज्ञान, ज्ञेय तथा ज्ञाता, ये तीनों कर्म को प्रेरणा देने वाले हैं।
और इंद्रियाँ, कर्म तथा कर्ता, ये तीन कर्म के संगठक हैं, ठीक है। तो हाँ ये क्या है? कर्म का हिस्सा है ना? इंद्रिया, कर्म तथा कर्ता और ज्ञान, ज्ञेय, ज्ञाता, ये क्या है? इनसे जो भी हम कर्म करते हैं वो सारे इन्हीं से प्रेरित होते हैं। और अभी भगवान आगे बताएँगे तीन गुणों में किस प्रकार हम इसे विभाजित कर सकते हैं। प्रकृति के तीन गुणों के अनुसार ही ज्ञान, कर्म तथा कर्ता के तीन भेद हैं। अब तुम मुझसे इन्हें सुनो। तो अभी भगवान विस्तार से, अब पहले भगवान ज्ञान के बारे में बताएँगे कि ज्ञान को हम किस तरह से तीन गुणों में विभाजित कर सकते हैं। तो भगवान क्या बोलते हैं? जिस ज्ञान से अनंत रूपों में विभक्त सारे जीवों में एक ही अभिव्यक्ति आध्यात्मिक प्रकृति देखी जाती है, उसे ही तुम सात्विक जानो। तो भगवान बोले वास्तविक ज्ञान क्या है? जिसमें हम देख सकें कि सारी जितनी भी जीवात्माएँ वो परमात्मा की अंश हैं, ठीक है। तो हम उन्हें परमात्मा से संबंध, परमात्मा से संबंध के रूप में हम उन्हें अगर देखते हैं, ठीक है, परमात्मा के अंश के रूप में देखते हैं, तो वही वास्तविक ज्ञान है। उसके बाद ये तो हो गया सात्विक ज्ञान। उसके बाद है राजसिक ज्ञान। तो राजसिक ज्ञान में क्या होता है? जिस ज्ञान से कोई मनुष्य विभिन्न शरीरों में भिन्न भिन्न प्रकार का जीव देखता है, उसे तुम राजसी जानो। तो राजसिक ज्ञान में क्या होता है? हम हर जीवात्मा को उसके वास्तविक स्वरूप में, यानी भगवान के अंश रूप में नहीं देखते, ठीक है। तो हम उनको विभिन्न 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 शरीर मान बैठते हैं। और तामसिक ज्ञान में क्या होता है? और वह ज्ञान जिससे मनुष्य किसी एक प्रकार के कार्य को, जो अति तुच्छ है, सब कुछ मानकर सत्य को जाने बिना उसमें लिप्त रहता है, तामसी कहा जाता है। तो तामसी मनुष्य क्या होता है? अब जो राजसी है वो विभिन्न विभिन्न जीवात्माओं को अलग अलग देखता है, ठीक है। लेकिन राजसी ज्ञान में क्या है? अज्ञानता के कारण वो कुछ भी नहीं देख पाता, ठीक है। अज्ञानता के कारण उसे समझ ही नहीं आता कि कौन क्या है, और इस तरह वो क्या करता है? तुच्छ कार्यों में लग जाता है, वास्तविक ज्ञान ना होने के कारण। अब आगे भगवान आगे भगवान बताएँगे कर्म के बारे में, ठीक है। हाँ, क्रियाएँ जो भी हम कर्म करते हैं वो किस तरह से तीन गुणों से प्रभावित होती हैं। तो पहले ज्ञान के विषय में बताया, अभी कर्म के विषय में। जो कर्म नियमित हैं और जो आसक्ति, राग या द्वेष, राग द्वेष मतलब होता है पसंद और नापसंद, ठीक है। राग और द्वेष से रहित कर्म फल की चाह के बिना किया जाता है, वह सात्विक कहलाता है। तो जो सात्विक कार्य होते हैं उन्हें हम हमेशा करते हैं, ठीक है, उन्हें हम हमेशा करेंगे और उसके पीछे हमारी कोई भी आसक्ति नहीं होती, अर्थात हमारी इंद्रिय तृप्ति की भावना नहीं होती, है ना। और राग और द्वेष से रहित होते हैं, अर्थात चाहे वो हमें पसंद हो या ना हो, हम उसको करते हैं, ठीक है, क्योंकि उसमें हमारी आसक्ति नहीं है ना, हमारी पसंद नापसंद उसमें नहीं है। तो जैसे कि भक्ति होगी, भक्ति हम नियमित रूप से करते हैं, उसमें कोई भी आसक्ति नहीं होती, भौतिक इच्छा, और उसमें चाहे पसंद हो या ना हो उसे हम करते हैं।
और तो इस प्रकार के जो कर्म है, भगवान कह रहे हैं सात्विक कर्म कहे जाते हैं। लेकिन जो कार्य अपनी इच्छा पूर्ति के निमित्त, यानी जो हमारी भौतिक इच्छाओं के लिए किए जाते हैं, है ना, प्रयास पूर्वक एवं मिथ्या अहंकार के भाव से किया जाता है, वह रजोगुणी कहा जाता है। तो मिथ्या अहंकार का अर्थ क्या हुआ? मिथ्या अहंकार मतलब होता है ये समझना कि हम शरीर हैं, ठीक है, ये समझना कि हम आत्मा नहीं है, इसको बोलते हैं मिथ्या अहंकार। तो इस भावना से क्या होता है, इस भावना से हमारी भोग इच्छा और बढ़ जाती है। अगर हम ये मान लेंगे कि हम शरीर हैं तो क्या होगा, हम शरीर को ही सब कुछ मान बैठेंगे और हमारा भोग और ज्यादा बढ़ जाता है और और ज्यादा हम आसक्त हो जाते हैं। तो ऐसे जो कार्य हम करते हैं वो किसमें आ जाएंगे फिर, रजोगुण में। अब तमोगुण में क्या होगा, जो कर्म मोहवश शास्त्रीय आदेशों की अवहेलना करके तथा भावी बंधन की प्रभाव किए बिना हिंसा अथवा अन्यों को दुख पहुंचाने के लिए किया जाता है, वह तामसी कहलाता है। तो राजसिक और तामसिक में क्या अंतर है? राजसिक जो कार्य है उसमें व्यक्ति अपने बारे में सोच रहा है, ठीक है, अपनी भौतिक इच्छाओं के बारे में सोच रहा है। लेकिन तामसी में क्या हो रहा है, तामसी कार्य में अपने भले के लिए नहीं सोच रहा है, वो सोच रहा है दूसरों को नुकसान पहुंचाने के लिए, ठीक है, दूसरों को किस तरह नुकसान पहुंचाया जाए उसके विषय में जो सोच रहा है, इस प्रकार के कार्य हो गए तामसिक कार्य। अभी भगवान बताएंगे कि जो श्रमिक होते हैं अर्थात जो करता है वो भी किस तरह से तीन गुणों से प्रभावित होते हैं। जो व्यक्ति भौतिक गुणों के संसर्ग के बिना अहंकार रहित संकल्प तथा उत्साह पूर्वक अपना कर्म करता है और सफलता तथा असफलता में अविचलित रहता है, वह सात्विक कर्ता कहलाता है। तो सात्विक कार्य कैसे होते हैं? उसमें भौतिक गुणों से परे होते हैं, ठीक है। तो भौतिक गुणों से परे कौन से कार्य होते हैं? जो हम भक्ति में कार्य करते हैं, ठीक है। उसमें संकल्प होता है, ठीक है, कि अगर हमें ये कार्य करना है तो हमें करना ही है, और ऐसा नहीं है कि हमें मजबूरी में करना पड़ रहा है। तो भगवान क्या बोलते हैं, सात्विक कार्य जो होते हैं, सात्विक जो श्रमिक होते हैं वो कैसे कार्य को करते हैं, उत्साहपूर्वक, ठीक है, मजबूरी में नहीं करते, है ना। और इस प्रकार क्या होता है, सफलता हो या असफलता, हमेशा वो उस कार्य में लगे रहते हैं, कभी भी उससे विचलित नहीं होते। तो इस प्रकार के जो करता है, इस प्रकार से जो कार्य करता है वो सात्विक कर्ता कहलाता है। अब हम पढ़ेंगे राजसिक कर्ता के विषय में। लेकिन वह कार्यकर्ता जो अपने श्रम के फल से जुड़ा हुआ है और जो जोश से उसका आनंद लेना चाहता है, जो लालची, ईर्ष्यालु और अपवित्र है और खुशी और संकट से, से आगे बढ़ता है, जोश की प्रवृत्ति में एक कार्य करता है। तो इसमें रजोगुण की बात हो रही है। तो रजोगुण में क्या होते हैं, रजोगुण में हम और ज्यादा हमारी भौतिक इच्छाएं बढ़ती है, ठीक है, और इसके लिए हम किसी भी हद तक जा सकते हैं ना, हम ईर्ष्या करने लग जाते हैं और गलत तरीके से उस कार्य को करते हैं। तो इस प्रकार के जो कर्ता होते हैं वो कहलाते हैं राजसिक कर्ता। अभी तामसिक कर्ता के विषय में पढ़ते हैं। जो कर्ता सदा शास्त्रों के आदेशों के विरुद्ध कार्य करता है, जो भौतिकवादी, हठी, कपटी तथा अन्यों का अपमान करने में पटु है, तथा जो आलसी सदैव खिन्न तथा काम करने में दीर्घ सूत्री है, वह तमोगुणी कहलाता है। तो अब इन दोनों में अंतर क्या है, रजोगुणी और तमोगुणी में? तो रजोगुणी के अंदर बहुत जोश होता है किसी भी कार्य को करने के लिए, ठीक है? भोग करना चाहता है, लेकिन उसके अंदर जोश रहता है। वो चाहता है कि तुरंत से तुरंत मैं इस कार्य को करूँ और उसके लिए वो विभिन्न योजनाएँ बनाता है, ठीक है, भोग करने के लिए। लेकिन आलसी भी, अब जो तमोगुणी है वो भी भोग करना चाहता है, लेकिन दोनों में क्या अंतर है? जो तमोगुणी होता है बहुत आलसी रहता है, ठीक है? तो भगवान ने एक बहुत ही अच्छा शब्द चुना है उसके लिए, दीर्घ सूत्री। तो दीर्घ सूत्री मतलब होता है जो किसी भी कार्य को टालता है, ठीक है? तो कार्य दोनों करना चाहते हैं भोग रजोगुणी भी और तमोगुणी भी, लेकिन तमोगुणी बहुत आलसी होता है, वो कार्य को टाल देगा, ठीक है? वो सोचेगा आज नहीं कल करेंगे, या फिर कल अगर उनसे आप बोलोगे कोई कार्य करने के लिए, वो बोलेंगे नहीं ठीक है शाम तक कर देंगे, शाम को बोलोगे वो बोलेगा ठीक है एक घंटे बाद कर देंगे। तो इस तरह के जो लोग होते हैं जो कार्य को टालते हैं वो तमोगुणी कहलाते हैं, ठीक है, तमोगुणी कर्ता। तो इस प्रकार भगवान ने तीन तरह के कर्ताओं के विषय में भी बताया हमें। आगे बढ़ते हैं। हे धनंजय, अब मैं प्रकृति के तीन गुणों के अनुसार तुम्हें विभिन्न प्रकार की बुद्धि तथा निर्धारण के विषय में विस्तार से बताऊंगा, तुम इसे सुनो। तो अभी भगवान बुद्धि के विषय में बताते हैं किस तरह हमारी बुद्धि भी तीन गुणों से प्रभावित होती है। हे प्रथापुत्र, वह बुद्धि सतोगुणी है जिसके द्वारा मनुष्य यह जानता है कि क्या करणीय है क्या नहीं, किससे डरना चाहिए किससे नहीं, क्या बांधने वाला है और क्या मुक्ति देने वाला है। तो सतोगुणी कर्ता कैसा होता है? उसे पता रहता है कि क्या कार्य करना है और क्या कार्य नहीं करना है, कौन से ऐसे कार्य हैं जो मुझे संसार से बांध देंगे, ठीक है, और कौन से ऐसे कार्य हैं जो मुझे संसार से मुक्ति दिला सकते हैं, ठीक है। तो ये होगी सतोगुणी बुद्धि। अब रजोगुणी बुद्धि में क्या होता है? हे प्रथापुत्र, जो बुद्धि धर्म तथा अधर्म, करणीय तथा करणीय में भेद नहीं कर पाती वह राजसी है। तो राजसी व्यक्ति क्या क्या करता है? उसको पता नहीं है सही क्या है गलत क्या है, उसे बस वही कार्य सही लगता है जो उसके लिए सही है, ठीक है, जो उसका भोग बढ़ाए, है ना, जिससे उसका इंद्रिय भोग और ज्यादा बढ़ जाए, उसे बस वही कार्य सही लगेगा, ठीक है, उसकी बुद्धि उसी विषय में सोचेगी। अब तमोगुण में क्या होता है? तमोगुणी बुद्धि क्या होती है? जो बुद्धि मोह तथा अंधकार के वशीभूत होकर अधर्म को धर्म तथा धर्म को अधर्म मानती है और सदैव विपरीत दिशा में प्रयत्न करती है, वह तामसी है। अब राजसिक और तामसिक में क्या अंतर है? राजसिक को वो सही लगता है जो उसके इंद्रिय भोग के लिए सही है, ना? लेकिन तामसिक में क्या है? तामसिक बुद्धि को हमेशा विपरीत, जो हमेशा बुरे कार्य ही होंगे वही उसको पसंद आएंगे, उसको अपने भले या बुरे से कोई मतलब नहीं है, वो बिल्कुल ही विपरीत कार्य करेगा हमेशा, जो शास्त्रों के अनुसार है उसके बिल्कुल ही विपरीत कार्य करेगा, ठीक है। तो दोनों में ही अंतर है।
अभी भगवान बताते हैं कि हमारा जो निर्धारण है, ठीक है, हाँ, वो भी क्या है, हमारा जो निश्चय है, यानी अर्थात हमारी जो धृति है वो भी तीन गुणों में किस प्रकार से विभाजित है। हे पार्थ, वह निश्चय जो अटूट है, जो योग साधना द्वारा निरंतरता के साथ है और इस प्रकार मन, जीवन और इंद्रियों के कार्य को नियंत्रित करता है, सात्विक तरीके में है। तो ऐसा निश्चय जो कि अटूट है, ठीक है, पहली बात जो अटूट होना चाहिए, और योग साधना द्वारा, ठीक है, अर्थात उसे हम भगवान से जोड़ के अगर देखते हैं, है ना, हमारा कोई उद्देश्य है उसको अगर हम भगवान से जोड़ के देखते हैं और वो हमारी इंद्रियों के नियंत्रण में है, तो ऐसा जो निर्धारण है, ऐसा निश्चय वो सात्विक कहलाएगा। लेकिन हे अर्जुन, जिस धृति अर्थात निश्चय से मनुष्य धर्म, अर्थ तथा काम के फलों में लिप्त बना रहता है, वह राजसी है। तो राजसी जो हमारा निश्चय होता है उसमें क्या होता है, धर्म, हम कोई भी कार्य करते हैं, ठीक है, धर्म, उसके बाद क्यों करते हैं हम, अर्थ के लिए, ठीक है, पैसे के लिए, है ना, और उस पैसे से हम क्या करना चाहते हैं, अर्थ से काम, यानी हमारी गलत इच्छाओं की पूर्ति, ठीक है, इस प्रकार का जो हमारा उद्देश्य होता है वो कहलाता है राजसी उद्देश्य। हे पार्थ, जो धृति अर्थात निश्चय स्वप्न, भय, शोक, विषाद तथा मोह के परे नहीं जाती, ऐसी दुर्बुद्धिपूर्ण धृति तामसी है। तो अब जो राजसी है और जो तामसी निश्चय है, दोनों में क्या अंतर है? राजसी जो निश्चय है उसमें मनुष्य भले ही अपने भोग के लिए कार्य कर रहा है, लेकिन वो प्रयास कर रहा है, है ना? लेकिन तमोगुण में क्या होगा, तमोगुण में बस खाली स्वप्न, यानी सपना ही देखता रह जाएगा, ठीक है, मैं ये करूंगा, मैं वो करूंगा, ठीक है, ऐसा सोचते ही रह जाता है बस। और इससे क्या होता है, इसके कारण उसके मन में शोक आ जाएगा, ठीक है, आपने देखा होगा तमोगुणी लोग क्या होता है, डिप्रेशन में आ जाते हैं, है ना, और मोहित हो जाते हैं, ठीक है। इस प्रकार भगवान ने तीन तरह के निर्धारण निश्चय के विषय में बताया विस्तार से। अब भगवान आगे बताते हैं जो खुशियां हैं हमारी वो भी तीन प्रकार से, तीन गुणों से प्रभावित होती हैं, ठीक है। तो बहुत ही महत्वपूर्ण है, इसके विषय में भी हम चर्चा करेंगे। तो हम जीवन में कोई भी कार्य कर रहे हैं, ठीक है, किसी से भी आप पूछो कोई भी कार्य क्यों कर रहे हैं, तो ऊपर ऊपर से अगर आप देखो तो जैसे आप किसी से बोलो आप क्यों, आप क्या करना चाहते हो जीवन में, हाँ, कोई बोलेगा मैं डॉक्टर बनना चाहता हूँ, और कोई बोलेगा मैं टीचर बनना चाहता हूँ, कोई बोलेगा मैं इंजीनियर बनना चाहता हूँ। तो ये तो अगर आप ऊपर से देखोगे तो आपको ऐसा लग रहा है, लेकिन अंदर से अगर आप पूछो कि वास्तव में ऐसा क्यों कर रहे हो, है ना, क्यों आप ये बनना चाहते हो, तो वो क्या बोलेंगे, वो बोलेंगे कि इससे हमें खुशी मिलती है, ठीक है, इससे हमें खुशी प्राप्त होगी, है ना। तो कोई भी कार्य हो जीवन में हम क्यों कर रहे हैं, हमारा उद्देश्य है खुशी पाना, है ना, हर कोई खुश रहना चाहता है। तो भगवान इसमें बताते हैं वास्तव में जो हमारी खुशियां हैं वो भी तीन गुणों में बटी हुई है, ठीक है। तो हमें ये जान के कार्य करना है। अब तो देखते हैं आपकी खुशी कौन से गुण में है।
तो भगवान बोलते हैं, जो प्रारंभ में विष जैसा लगता है, लेकिन अंत में अमृत के समान है, और जो मनुष्य में आत्म साक्षात्कार जगाता है, वह सात्विक सुख कहलाता है। तो जो सतोगुणी सुख होता है, उसमें क्या होता है? शुरू में हमें जहर जैसा लगेगा, विष जैसा लगता है, लेकिन अंत में हमारे लिए वो अमृत के समान होता है, ठीक है? तो ऐसा सुख सात्विक कहलाता है। और आप देखें, इस सुख में क्या क्या चीज़ें आ गई। जैसे पढ़ाई कोई करता है, ठीक है? तो पढ़ाई बचपन से ही आरंभ हो जाती है ना तो शुरू में बच्चे का मन नहीं लगेगा बिल्कुल भी, वो स्कूल से भाग भी जाते हैं। और ठीक है कई कई लोग पढ़ते भी हैं, और उसके बाद भी उन्हें आनंद नहीं आता उसमें पढ़ाई में, है ना? बहुत साल पढ़ाई करनी पड़ती है। तो शुरू में कैसा लग रहा है? विष जैसा लग रहा है ना, जहर जैसा, उनका मन नहीं करेगा बिल्कुल भी। लेकिन अंत में क्या होगा? अंत में अमृत होगा, अंत में उन्हीं का भला होगा, है ना? उन्हीं के लिए वो लाभदायक होगा। तो ऐसे सुख जो शुरू में जहर जैसे लगेंगे, अंत में कैसे लगेंगे? अंत में लेकिन हमारे लिए हमारे लिए वो अंत में लाभ ही करने वाले। इसी तरह भक्ति भी है, ठीक है? शुरू में भगवान का नाम ले रहे हैं, हो सकता है हमें आनंद ना आए, उसमें रुचि ना आए, ठीक है? भक्ति की गतिविधियाँ कर रहे हैं, हो सकता है शुरू में हमें आनंद ना आए उसमें, लेकिन अंत में वो हमारे लाभ के लिए ही है, ठीक है? तो इस प्रकार के जो सुख हैं वो सात्विक सुख कहलाते हैं, जो अंत में हमें लाभ ही देंगे केवल। अब आते हैं दूसरे प्रकार के सुख पे। तो अधिकतर जो हमारे सुख है वो इसी गुण में आते हैं, ठीक है? तो दूसरे प्रकार के जो सुख है वो है राजसिक सुख। उसमें क्या होता है? जो सुख इंद्रियों द्वारा उनके विषयों के संसर्ग से प्राप्त होते हैं और प्रारंभ में अमृत तुल्य तथा अंत में विष तुल्य लगता है, वह रजोगुणी कहलाता है। तो रजोगुणी जो सुख होते हैं वो कैसे होते हैं? शुरू में आपको लगेगा कि बहुत अच्छा है, ठीक है, शुरू में आपको अमृत जैसा लगेगा, लेकिन अंत में वो आपको आपको नुकसान पहुँचाने वाला है, आपकी हानि कर देगा, ठीक है, अंत में आपके लिए विष बन जाता है, वो रजोगुणी कहलाता है। तो आप देखें जो भी कार्य हम कर रहे हैं, हम उसमें अभी तुरंत सुख चाहते हैं और उसके अनुसार हम वो कार्य करते हैं, लेकिन अंत में क्या करते हैं, वो हमें दुख ही पहुंचाते हैं। तो जैसे इंद्रिय भोग हो गया हमारे, जो भी हम करते हैं, ठीक है, और जैसे कि मान लीजिए डॉक्टर किसी को बोलता है रसगुल्ला नहीं खाना, है ना, किसी को शुगर है, है ना, तो वो क्या करेगा, रसगुल्ला अगर खा लेगा या गुलाब जामुन खा लेगा, किसी को शुगर है, तो अभी उसे क्या लगेगा, अभी उसे बहुत अच्छा लगेगा, है ना, मीठा लगेगा और और खाता जाएगा, ठीक है, तो अभी तो उसे अमृत जैसा लगेगा, लेकिन अंत में क्या हो जाता है, अंत में अंत में वो उसके लिए जहर बन जाएगा, ठीक है। तो जो भी हम कार्य कर रहे हैं संसार में, वास्तव में वो सब राजसिक सुखी है, है ना, हमें अभी सुख दे रहे हैं, लेकिन आगे हमें क्या करने वाले हैं, आगे विष बनने वाले हैं हमारे लिए, ठीक है। तो भगवान Bhagwad Gita के पाँचवें अध्याय में भी बोल चुके हैं, ये ही संस्पर्श जाप होगा दुख यो न एवते आद्यंतवंत कौन्तेय न तेषु रमते बुधा। तो भगवान बोल रहे हैं जो भौतिक सुख है वो क्या है?
वो उनका आदि और अंत है, आद्यंतवंत है ना। और वो हमारी इंद्रिय सुख के लिए जो हम कार्य कर रहे हैं वो क्या होते हैं, वो हमें दुख ही देते हैं अंत में, दुख ही होना एवते। और भगवान बोलते हैं जो बुद्धिमान लोग हैं, बुधा, वो इसमें बिल्कुल भी भाग नहीं लेते, ठीक है। तो हमें ऐसे सुख से बचना चाहिए। उसके बाद आता है तामसिक सुख। तो तामसिक सुख देखते हैं ये क्या होता है। तथा जो सुख आत्म साक्षात्कार के प्रति अंधा है, जो प्रारंभ से लेकर अंत तक मोहकारक है और जो निद्रा, आलस्य तथा मोह से उत्पन्न होता है, वह तामसी कहलाता है। तो जो सतोगुणी सुख था उसमें क्या था, शुरू में विष था, अंत में अमृत था, है ना। और जो रजोगुणी सुख है उसमें क्या था, शुरू में हमें अमृत जैसा लगा लेकिन बाद में विष जैसा। अब लेकिन जो तमोगुणी सुख है वो क्या है, वो शुरू से लेके अंत तक केवल विष ही विष है, ठीक है। शुरू से लेके अंत तक विष ही है, लेकिन हमारी अज्ञानता के कारण हमें ऐसा लग रहा है कि वो सही है। इसमें क्योंकि अज्ञानता होती है तमोगुण में, तो उसे लग रहा है जो वो कर रहा है सही कर रहा है, ठीक है, जबकि वास्तव में शुरू से लेके अंत तक विष ही विष है। जैसे जो लोग नशा करते हैं, ठीक है, तो नशा करते हैं तो ऐसा नहीं है पहले दिन नशा कर रहे तो कुछ नहीं होगा, है ना। पहले दिन से ही उनकी जो स्वास्थ्य है उस पर वो असर डालना आरंभ कर देती है ना। तो ऐसे जो सुख है वो शुरू से लेके आरंभ से अंत तक हमें दुख ही दुख दे रहे हैं, लेकिन तमोगुण के कारण, अज्ञानता के कारण हमें वो अच्छे लगते हैं, ठीक है। ऐसे सुख तमोगुणी सुख कहलाते हैं, जो शुरू से लेकर अंत तक विषी हैं, लेकिन अज्ञानता के कारण हमें अच्छे लग रहे हैं। तो इन सुखों में क्या होता है, निद्रा, आलस्य और मोह उत्पन्न हो जाता है, ठीक है। तो इस तरह तीन सुख भगवान ने बताए। आगे भगवान बोलते हैं प्रकृति के गुणों के आधार पर चार प्रकार के आश्रम बनाए गए हैं। तो ये भगवान पहले भी बता चुके हैं, तीसरे चौथे अध्याय में भगवान ने बताया था, चातुर्वर्ण्यम मया सृष्टम गुण कर्म विभाग, ठीक है। गुण के और कर्म के अनुसार चार आश्रम बनाए गए हैं। तो इसमें भगवान बताएंगे सबसे पहले शांति प्रियता, आत्मसंयम, तपस्या, पवित्रता, सहिष्णुता, सत्यनिष्ठा, ज्ञान विज्ञान तथा धार्मिकता, ये सारे स्वाभाविक गुण हैं और जिनके द्वारा ब्राह्मण कार्य करते हैं। तो जो सतोगुण में कार्य करेगा वो ब्राह्मण कहलाता है, ठीक है, गुणों के आधार पर। उसके बाद वीरता, शक्ति, संकल्प, दक्षता, युद्ध में धैर्य, उदारता तथा नेतृत्व, ये क्षत्रियों के स्वाभाविक गुण हैं। तो क्षत्रिय किसमें होते हैं? जो क्षत्रिय होते हैं वो रजोगुण में होते हैं, ठीक है। रजोगुण में जो कार्य करते हैं वो क्षत्रिय कहलाते हैं। उसके बाद कृषि करना, गौरक्षा तथा व्यापार वैश्यों के स्वाभाविक कर्म है। तो जो व्यापारी वर्ग है।
वो किसमें आते हैं? हाँ वो रजो और तमोगुण जो मिश्रित होता है उसमें आ जाते हैं। और शूद्रों का कर्म श्रम तथा अन्यों की सेवा करना है। तो जो शूद्र होते हैं वो किसमें आते हैं? तमोगुण में आते हैं, ठीक है। तो ये जो चार वर्ण है ये गुणों के आधार पर विभाजित है। तो ये भगवान पहले ही बता चुके हैं, गुण कर्म विभाग, ठीक है। गुण के आधार पर इनको विभाजित किया गया है। तो ऐसा क्यों किया गया है ये भगवान बताते हैं अभी। यथा प्रवृत्ति भूतानां येन सर्वमिदं ततं सर्वकर्मणा तम व्यश्चर्य सिद्धिं विन्दति मानवा। जो सभी जो सभी प्राणियों का उद्गम है और सर्वव्यापी है, उस भगवान की उपासना करके मनुष्य अपना कर्म करते हुए पूर्णता प्राप्त कर सकता है। तो जो चारों वर्ण बनाए गए हैं वो इसीलिए बनाए हैं ताकि हम अपने स्वभाव के अनुसार भगवत प्राप्ति कर सके, ठीक है। सब हर कोई अलग अलग गुणों में रहकर भी भगवत प्राप्ति कर सके, ठीक है। तो प्रभुपाद जी लिखते हैं तात्पर्य में अपने कि दो तरह के हमारे स्वधर्म होते हैं। तो सबसे पहले जब हम अलग अलग गुणों के अलग अलग गुणों के हम प्रभाव में होते हैं, ठीक है, तो हमें उसके अनुसार कार्य करना चाहिए। उसके बाद जैसे जैसे हम भक्ति करते हैं, ठीक है, तो ब्राह्मण को जो लाभ यज्ञ करने से मिलता है वही लाभ क्षत्रिय को युद्ध करने से मिलता है, ठीक है। तो हर कोई अपने अपने गुण के अनुसार कार्य करता है। और तो ये पहला हो गया स्वधर्म। दूसरे प्रकार का स्वधर्म, जब इस प्रकार सब अपना अपना कार्य करते हैं, निर्धारित कार्य, उसके बाद अंतिम लक्ष्य क्या है? भगवत प्राप्ति। तो भगवान क्या है? भगवान तीनों गुणों और चारों वर्णों से ऊपर है, है ना। तो जब ये सब जो चारों वर्ण है, जब ये अपना अपना कर्तव्य निभाते हुए जब ये भगवान से जुड़ जाते हैं, ठीक है, जो कि चार वर्णों का लक्ष्य है, तो उसके बाद ये ये भी चारों वर्णों से ऊपर उठ जाते हैं, क्योंकि भगवान चारों वर्णों में नहीं आते, तीनों गुणों में नहीं आते। तो जो भगवान से जुड़ जाता है वो भी तीनों गुणों और चारों वर्णों से ऊपर उठ जाता है। तो उसके बाद उसका दूसरा स्वधर्म आरंभ हो जाता है, वो है भगवान की शुद्ध भक्ति, ठीक है। तो इस तरह दो तरह के स्वधर्म है। तो भगवान आगे क्या बोलते हैं? अपने वृत्ति परक कार्य को करना, चाहे वह कितना भी त्रुटिपूर्ण ढंग से क्यों न किया जाए, अन्य किसी के कार्य को स्वीकार करने और अच्छी प्रकार करने की अपेक्षा अधिक श्रेष्ठ है। अपने स्वभाव के अनुसार निर्दिष्टित कर्म कभी भी पाप से प्रभावित नहीं होते। तो भगवान बोले चार वर्ण इसीलिए बनाए हैं ताकि जो जिसके गुण है उसके अनुसार कार्य कर सके, ठीक है। और हम फोर्स नहीं कर सकते किसी को, है ना, दूसरे का कार्य करने के लिए। तो मान लीजिए किसी को आर्मी में जाना पसंद है, ठीक है, है ना, आ, उसके अंदर क्षत्रिय वाले गुण है, तो हम उसको फोर्स नहीं कर सकते कि तुम पढ़ाई, तुम क्या करो कॉलेज में पढ़ाओ, है ना। तो ये गुण उसके अंदर नहीं है, है ना। तो इसीलिए क्या कर सकते हैं, भगवान ने चार वर्ण बनाए कि अपने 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 गुणों के अनुसार हर कोई भगवान से जुड़ सके, ठीक है।
और हम देखेंगे कि आजकल क्या हो रहा है, आजकल सुसाइड केस इतने ज़्यादा बढ़ रहे हैं, ठीक है। वो क्यों बढ़ रहे हैं? क्योंकि हर कोई वो करना चाहता है जो उसके गुण में नहीं है ना। हर कोई दूसरे से प्रभावित हो जाता है, ठीक है। दूसरे को देख लेता है, उसको लगता है कि मैं भी ऐसा करूँगा, जबकि उसका गुण नहीं है। तो इसी कारण क्या होता है, अंत में फिर परेशान हो जाते हैं, ठीक है। वो अगर कर भी ले वो कार्य, अंत में वो दुखी हो जाता है, ठीक है। मान लो किसी को आर्मी में जाना था, ठीक है, उसके अंदर क्षत्रिय वाले गुण थे, लेकिन उसने क्या किया, उसने किसी से प्रभावित होकर, समाज से प्रभावित होकर उसने दूसरा कार्य चुन लिया, ठीक है, उसने पढ़ाई का कार्य चुन लिया, पढ़ाने का। तो क्या होता है, अंत में बहुत ज्यादा दुखी हो जाते हैं ना ऐसे लोग। तो इसीलिए भगवान बोल रहे हैं कि अपने कार्य को त्रुटिपूर्ण ढंग से करना ज्यादा श्रेष्ठ है, ठीक है। जो तुम, तुम्हारे अंदर जो गुण है उसके अनुसार तुम्हें कार्य करना चाहिए, है ना। तो यहाँ पे उदाहरण दिया गया, जैसे अभी मान लीजिए यहाँ पे अलग अलग जानवर है, ठीक है, बंदर है, पेंगुइन है और जीव जंतु है अलग अलग, हाथी है, मछली है, ठीक है, ये अलग अलग है, कुत्ता है। अब इनको बोल दिया जाए कि तुम्हें पेड़ पे चढ़ना है, ठीक है, तो इसमें कौन जीतने वाला है, सबको पता है, इसमें बंदर जीतेगा, है ना। तो क्या इसे हम बराबर की रेस मानेंगे? इसे हम बराबर की रेस नहीं मान सकते, क्योंकि अभी बंदर का गुण क्या है, बंदर का गुण है पेड़ पे चढ़ना, है ना, तो ये कार्य कर लेगा। इसी प्रकार क्या है, इसी प्रकार चार वर्ण भगवान ने बनाए हैं, तो वो क्यों बनाए, ताकि अपने अपने गुण के अनुसार सब कार्य कर सके। हम एक ही कार्य से किसी को जज नहीं कर सकते कि वो सही है कि गलत है, है ना। तो सारे वर्ण क्यों बनाए गए, भगवत प्राप्ति के लिए, ताकि हम भगवान से जुड़ सके। अब भगवान क्या बोलते हैं, जो आत्मसंयमी तथा अनासक्त है एवं जो समस्त भौतिक भोगों की परवाह नहीं करता, वह संन्यास के अभ्यास द्वारा कर्म फल से मुक्ति की सर्वोच्च सिद्धि सिद्ध अवस्था को प्राप्त कर सकता है। तो भगवान बोले हमें क्या करना है, हमें इन तीनों गुणों और चारों वर्णों से ऊपर उठना है, ठीक है। कैसे? अनासक्त भाव से कार्य करते हुए। अब आगे भगवान बताते हैं उनके लक्षण, जो लोग तीनों गुणों और चारों वर्णों से ऊपर उठ जाते हैं उनके क्या लक्षण होते हैं। ब्रह्म भूता प्रसन्नात्मा न शोचति न कांक्षति समः सर्वेषु भूतेषु मद्भक्तिं लभते पराम। इस प्रकार जो दिव्य पद पर स्थित है वह तुरंत परब्रह्म का अनुभव करता है और पूर्णतया प्रसन्न हो जाता है। वह ना तो कभी शोक करता है न किसी वस्तु की कामना करता है। वह प्रत्येक जीव पर संभाव रखता है। उस अवस्था में वह मेरी शुद्ध भक्ति को प्राप्त करता है। तो जैसे कि हमने बताया था कि जो चार वर्ण है वो अपने अपने कर्तव्य, अपने अपने गुणों के अनुसार अपना कर्तव्य करते हैं, ठीक है। उसके बाद जब वो तीनों गुणों से ऊपर, तीनों गुणों और चारों वर्णों से ऊपर उठ जाते हैं, उसके बाद शुद्ध भक्ति का आरंभ होता है। तो उस अवस्था को क्या बोलते हैं, ब्रह्मभूत अवस्था बोला जाता है, ठीक है, जिसमें हमें भगवान की अनुभूति होनी आरंभ हो जाती है।
तो इस प्रकार आगे भगवान बोलते हैं, केवल भक्ति से ही मुझ भगवान को यथारूप में जाना जा सकता है। जब मनुष्य ऐसी भक्ति से मेरे पूर्ण भावनामृत में होता है तो वह वैकुंठ जगत में प्रवेश कर सकता है। तो ये जो श्लोक है बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है। इसमें भगवान क्या बोल रहे हैं? भक्त्या माम अभिजानाति यावांच अस्मि तत्वतः। केवल एक भक्ति है जो मुझे उस प्रकार समझ सकता है जिस प्रकार मैं हूँ, यानी भक्त ही मुझे यथारूप में समझ सकता है। तो जो ज्ञानी होते हैं, ज्ञानी भगवान को निराकार मान बैठते हैं, निराकार ज्योति के रूप में देखते हैं। और जो अष्टांग योगी हैं, जो ध्यान योगी है, वो भगवान को परमात्मा रूप में देखते हैं। लेकिन केवल एक भक्ति ही है जो भगवान के साक्षात दर्शन कर सकता है, ठीक है। इसीलिए भक्त पूरी तरह भगवान को जान लेता है। तो एक व्यक्ति है, उसने क्या किया, उसने कोई गाड़ी आ रही है, ठीक है, मान लीजिए कोई कार आ रही है उसकी तरफ, एक व्यक्ति ने देखा दूर से तो उसको लाइट दिखी है ना, उसको दिखी है तो लाइट है, तो ये क्या हो गया, निराकारवादी, जो भगवान को निराकार ज्योति के रूप में देखते हैं। थोड़ा अगर और पास आएगा तो वो देखेगा आ, कुछ वस्तु है, ठीक है, एक वस्तु है, तो ये हो गया अष्टांग योगी जो परमात्मा के रूप में देखता है। उसके बाद अगर हम थोड़े और पास से देखेंगे तो हम देखेंगे एक कार है और उसमें एक व्यक्ति भी बैठा है साक्षात। तो ये हो गया आ, किसकी दृष्टि, भक्त की दृष्टि। तो भक्त भगवान को तीनों तरीके से देख सकता है, ठीक है। इसीलिए भगवान क्या बोल रहे हैं, भक्त्या माम अभिजानाति, केवल भक्ति के द्वारा ही मुझे समझा जा सकता है, ठीक है। न ज्ञान योग, न कर्म योग, न अष्टांग योग, केवल भक्ति के द्वारा ही मुझे समझा जा सकता है। तो ब्रह्म संहिता में ब्रह्मा जी भी बोलते हैं, वेदेशु दुर्लभम अदुर्लभम आत्मभक्तो गोविंदम आदि पुरुषम तमहम भजामि। हे गोविंद आदि पुरुष, है ना, वेदेशु दुर्लभम, वेदों के द्वारा तुमको समझना कठिन है, लेकिन अदुर्लभम आत्मभक्तो, केवल शुद्ध भक्ति के द्वारा ही तुमको समझा जा सकता है, ठीक है। इसीलिए भक्ति बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण है। तो आगे भगवान क्या बोलते हैं भक्ति के विषय में, मेरा शुद्ध भक्त मेरे संरक्षण में समस्त प्रकार के कार्यों में संलग्न रहकर भी मेरी कृपा से नित्य तथा अविनाशी धाम को प्राप्त होता है। तो भगवान बोले जो मेरा भक्त है वो कोई भी कार्य त्यागता नहीं है, वो क्या करता है, कार्यों में संलग्न रहकर भी, ठीक है, तो वो क्या करता है, कार्य में संलग्न रहता है, है ना। और किस प्रकार के कार्य करता है, वो भगवान के लिए कार्य करता है। इस प्रकार वो भगवान के धाम को प्राप्त करता है, ठीक है। तो भगवान के भक्त ऐसा नहीं है कि सब कार्य त्याग देते हैं, वो क्या करते हैं, सारे कार्य भगवान के लिए करते हैं, ठीक है। यदि तुम मुझसे भावना भावित होंगे तो मेरी कृपा से तुम बद्ध जीवन के सारे अवरोधों को लांघ जाओगे, लेकिन यदि तुम मिथ्या अहंकारवश ऐसी चेतना में कर्म नहीं करोगे और मेरी बात नहीं सुनोगे तो तुम विनष्ट हो जाओगे। तो भगवान क्या बोल रहे हैं, अगर तुम मेरी बात नहीं मानोगे तो आगे जाके तुम नष्ट हो जाओगे, ठीक है, और तुम्हारी हानि हो जाएगी। तो ऐसा भगवान क्यों बोल रहे हैं? क्या भगवान डरा रहे हैं अर्जुन को कि तुम मेरी बात नहीं मानोगे तो विनष्ट हो जाओगे? नहीं, भगवान डरा नहीं रहे अर्जुन को, भगवान अर्जुन को समझा रहे हैं। जैसे कि एक माता होती है, माता बच्चे को बताती है ना कि अगर तुम पढ़ाई नहीं करोगे तो आगे जाके क्या होगा, तुम नष्ट हो जाओगे, तुम्हारा जीवन नष्ट हो जाएगा, बर्बाद हो जाएगा, ऐसे माता बोलती। तो क्या माता डरा रही है बच्चे को? नहीं, माता समझा रही है बच्चे को, सचेत कर रही है ना। इसी प्रकार भगवान ने अर्जुन को सचेत किया कि अगर तुम मेरी बात नहीं मानोगे तो तुम विनष्ट हो जाओगे। तो आगे भगवान क्या बोलते हैं? ईश्वरा सर्वभूतानां हृदय से अर्जुन तिष्ठति भ्राम्यन सर्वभूतानि यंत्ररूढ़ानि मायया। हे अर्जुन, परमेश्वर प्रत्येक जीव के हृदय में स्थित है और भौतिक शक्ति के निर्मित यंत्र में सवार की भांति बैठे समस्त जीवों को अपनी माया से घुमा रहा है। तो भगवान बोले कि परमात्मा जो सबके हृदय में है वही सर्व कारण कारण है, ठीक है। वास्तव में वही सारी वस्तुएं प्रदान कर रहा है और हम लोग क्या हो रहे हैं, हम लोग उससे भ्रमित हो जा रहे हैं, ठीक है, वही हमें घुमा रहा है, यंत्र रूढ़ानी माया, मशीन की तरह। तो आगे भगवान बोलते तमेव शरणं गच्छा सर्वभावेन भारत तत्प्रसादात् पराम शांतिम स्थानम प्राप्स्यसि शाश्वतम। हे भारत, सब प्रकार से उसी की शरण में जाओ, उसकी कृपा से तुम परम शांति को तथा परम नित्य धाम को प्राप्त करोगे। तो भगवान बोल रहे हैं कि वो परमात्मा जो सबके हृदय में विराजमान है उसकी शरण में जाओ, ठीक है। तो अब भगवान आप, आप Bhagwad Gita का अंत क्योंकि करने वाले हैं, तो अंत में हम कहाँ जा रहे हैं? भगवान की शरणागति की तरफ जा रहे हैं, ठीक है। तो हमें समझना होगा कि Bhagwad Gita का जो सार है वो क्या है, भगवान की शरणागति है, है ना। आगे भगवान और विस्तार से इसके बारे में बताएंगे। इति ते ज्ञानमाख्यातम गुह्याद गुह्यतरम मया विमर्शेद शेषेण यथेच्छसि तथा कुरु। इस प्रकार मैंने तुम्हें गुह्यतर ज्ञान बतला दिया, इस पर इस पर पूरी तरह से मनन करो और तब सो चाहे, तब जो चाहे सो करो। तो भगवान ने अर्जुन को पूरी Bhagwad Gita बोल दी है, हाँ, पूरे Bhagwad Gita बोल दी है लगभग। लेकिन अंत में भगवान क्या बोल रहे हैं अर्जुन को, यथा इच्छसि तथा कुरु, अब जो तुम्हारी इच्छा हो वो तुम करो। तो इससे हमें क्या सीखने को मिलता है? इससे हमें ये सीखने को मिलता है कि भगवान किसी को जबरदस्ती या फोर्स नहीं करते, ठीक है। भगवान किसी को फोर्स नहीं करते भक्ति के लिए।
तो जो भगवान क्या चाहते हैं हमसे, भगवान हमसे प्रेम चाहते हैं, है ना, प्रेममयी संबंध। और प्रेम किसी से जबरदस्ती नहीं कराया जा सकता, है ना। मैं किसी को जबरदस्ती नहीं बोल सकता कि मेरे से प्रेम करो, उसके कान पे मैं बंदूक रख के भी नहीं बोल सकता कि तुम मेरे से प्रेम करो, है ना, फिर वो प्रेम नहीं कहलाता। तो इसी प्रकार भगवान ने हमें सूक्ष्म इच्छा दी है, सूक्ष्म स्वतंत्रता दी है, उसका हम चाहे सदुपयोग भी कर सकते हैं और दुरुपयोग भी, ठीक है। और अगर हम उसका सदुपयोग करते हैं, यानी कोई भी वस्तु है, अगर हम उसको भोग के लिए भी लगा सकते हैं और भगवान की सेवा के लिए भी लगा सकते हैं, ठीक है। तो भगवान ने हमें एक छोटी सी स्वतंत्रता दी है, है ना, भगवान हमें फोर्स नहीं करते, ठीक है। इसीलिए भगवान ने क्या किया, पूरी Bhagwad Gita बोलने के बाद अर्जुन से क्या क्या कहा कि अब मैं सब चीज तुम्हें बता चुका हूँ, मैं तुम्हें गुह्यतर चीजें बता चुका हूँ, लेकिन अब तुम्हारी इच्छा, तुम जो चाहे वो करो, यथा इच्छसि तथा कुरु, ठीक है। तो अर्जुन आगे क्या बोलता है ये भी हमें देखना है। तो उससे पहले भगवान क्या बोलते हैं फिर, मद्मना भव मद्भक्तो मद्याजी माम नमस्कुरु मामे वैश्यसि सत्यम ते प्रतिजाने प्रियो असि मे। तो भगवान बोलते हैं सदैव मेरा चिंतन करो, मेरे भक्त बनो, मेरी पूजा करो और मुझे नमस्कार करो। इस प्रकार तुम निश्चित रूप से मेरे पास आओगे, मैं तुम्हें वचन देता हूँ क्योंकि तुम मेरे परम प्रिय मित्र हो। तो ये जो श्लोक है, इस श्लोक की जो पहली लाइन है, मद मना भव मद भक्तो मद्याजी माम नमस्कुरु, तो ये लाइन पहले भी आ चुकी है नौवें अध्याय में। तो हमें समझना होगा ये बात भगवान ने दो बार बोली, मद मना भव मद भक्तो मद्याजी माम नमस्कुरु। तो इससे हमें ये समझ आता है कि ये जो लाइन है ये बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण है, ठीक है। ये जो भगवान ने बोला है वाक्य बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण है। क्यों महत्वपूर्ण है वो भगवान खुद इसमें बोल रहे हैं, मद मना भव मद भक्तो, है ना। भगवान बोल रहे हैं मुझ में मन लगाओ अपना। तो भगवान ऐसा क्यों बोल रहे हैं मुझमें मन लगाओ? क्योंकि जब हमारा मन भगवान में लगेगा, ठीक है, और भगवान क्या बोलते हैं आठवें अध्याय में, यम यम वापि स्मरण भावम त्यजति अंते कलेवरम। और भगवान ने उससे पहले भी बोला अंत काले च मामेव स्मरण मुक्ता कलेवरम, यानी अं-, अपने अंत समय में जो मुझे याद करते हुए अपना शरीर त्यागेगा वो मेरे धाम को प्राप्त होगा, ठीक है। तो अंत में जो भी हमारे, जो भी हम कार्य करते हैं पूरे जीवन भर, उसकी एक प्रति हमारे दिमाग में बन जाती है, वही अंतकाल में वही चीज हमें स्मरण आती अपना शरीर त्यागते समय। तो अगर हम भगवान की भक्ति करेंगे तो क्या होगा, हमारा मन भगवान में लगेगा और जब हम शरीर त्यागेंगे तो भगवान ही हमें स्मरण आएंगे, ठीक है। और भगवान स्मरण में आएंगे तो हम भगवान के धाम को प्राप्त होंगे, ठीक है। इसीलिए भगवान बोलते हैं मद मना, यानी मेरे में अपना मन लगाओ। कैसे? भव मद भक्तो, मेरे भक्त बन के, ठीक है। तो मेरे में मन लगाओ, अगर मन नहीं रखता तो क्या करो, भक्ति के नियम नियमों का पालन करो।
ठीक है, अगर तुमसे भक्ति के नियमों का पालन भी नहीं हो रहा है, हो सकता है आरंभ में किसी से ना हो रहे हो, भक्ति के नियमों का पालन ना हो रहा हो किसी से, है ना, शुरू शुरू में, तो भगवान क्या बोलते हैं, मद्याजी यानी मेरी पूजा अर्चना करो, ठीक है। तो एक दिन भगवान की पूजा अर्चना करेंगे तो एक दिन भगवान की भक्ति भी करेंगे, और एक दिन भगवान की भक्ति करेंगे तो उससे क्या होगा, एक दिन भगवान में मन भी हमारा लग जाएगा। भगवान बोले ठीक है मेरी पूजा भी नहीं हो रही है, तो क्या करो, माम नमस्कुरु, कम से कम मुझे नमस्कार तो कर दो। अगर हम भगवान को नमस्कार करेंगे तो एक दिन क्या होगा, एक दिन हम भगवान की अर्चना भी करेंगे, पूजा अर्चना, और पूजा अर्चना करेंगे तो एक दिन उनके भक्ति के नियमों का पालन भी करेंगे, और उससे क्या होगा, एक दिन भगवान में हमारा मन भी लग जाएगा, और उससे क्या होगा, हम भगवान को प्राप्त करेंगे, ठीक है। तो ये भगवान हमारी भलाई के लिए ही बोल रहे हैं ताकि हम भगवान को प्राप्त कर सकें, ठीक है। तो इतना भगवान ने बोल दिया। अब ये जो श्लोक है, आ, अगर आपको बोलना है किसी को, अगर कोई आपसे बोले कि आ, हमें Bhagwad Gita दो मिनट में समझनी है, ठीक है, ऐसा आपने देखा होगा, वीडियोस भी आते हैं यूट्यूब पे, आ, दो मिनट में Bhagwad Gita समझे, पाँच मिनट में, ऐसे English English का आपने सुना होगा, तीस दिन में English सीखे ना, ऐसे आते हैं। इसी तरह अगर आपको किसी को Bhagwad Gita दो मिनट में समझानी है तो उसके लिए श्लोक है, ठीक है, उसके लिए श्लोक है, और इसको Bhagwad Gita का सार भी बोला जाता है। तो ऐसा क्या है इस श्लोक में? इसमें भगवान बोले, सर्वधर्मान परित्यज्य मामेकं शरणं व्रज अहं त्वां सर्वपापेभ्यो मोक्षयिष्यामि मा शुचः। समस्त प्रकार के धर्मों का परित्याग करो और मेरी शरण में आओ, मैं तुम्हें समस्त पापों से मुक्त करके तुम्हारा उद्धार कर दूंगा और डरो मत। तो इसको हम गहराई से समझेंगे एक एक करके। और सबसे पहले भगवान क्या बोल रहे हैं, सभी धर्मों का परित्याग करो, सर्वधर्मान परित्यज्य मामेकम शरणम व्रज, केवल मेरी शरण में, मामेकम केवल मेरी, ठीक है, इसकी नहीं उसकी नहीं, केवल मेरी, मामेकम, ठीक है। तो हमें समझना होगा ये बात, केवल भगवान की शरणागति कैसे, सर्वधर्म परित्याज्य, तो सारे धर्मों का परित्याग करके। अब ये सारे धर्म कौन से हैं, तो ये भी हम इस पर चर्चा करेंगे। तो सबसे पहले होता है हमारा शरीर के लिए धर्म, है ना। हम चाहते हैं कि हमारा शरीर सही रहे और कैसे हम इस शरीर से भोग करें अधिक से अधिक, ठीक है, इसके बारे में हम सोचते हैं और बस इस शरीर के बारे में ही हम सोचते हैं, ठीक है। तो ये जो चेतना है इसे बोलते हैं शरीर का धर्म, शरीर की रक्षा करना और शरीर के बारे में सोचना। अब वो भी जरूरी है, वो भी महत्वपूर्ण है, शरीर के बारे में सोचना। लेकिन क्या इतना ही महत्वपूर्ण है? ये सबसे निम्न स्तर की चेतना होती है जिसमें हम खाली अपने विषय में सोचते हैं ना। तो ये चेतना हमारे अंदर भी है, अपने शरीर के बारे में सोचना, ठीक है, अपने शरीर के विषय में ही सोचना। और ये चेतना जानवरों में भी है, जानवर भी अपने शरीर के विषय में सोचता है, ठीक है। कुत्ते को अगर आप पत्थर दिखाओगे तो वो भी भागता है ना, अपनी रक्षा करेगा वो भी।
तो ये हो गया सबसे निम्न स्तरीय धर्म। ये क्या है? अपने विषय में सोचना केवल, ठीक है। उसके बाद थोड़ी हमारी चेतना और ऊपर बढ़ती है, तो उसके बाद हम सोचते हैं किसके बारे में? अपने परिवार के बारे में सोचते हैं, ठीक है, अपने परिवार की रक्षा करना। तो उसके लिए क्या होता है? उसके लिए हम अपने शरीर के विषय में भी नहीं सोचते फिर, है ना। जब अपने परिवार पे बात आती है तो हम अपने शरीर के विषय में भी नहीं सोचते फिर। तो ये जो चेतना है ये थोड़ी ऊपर है, है ना। तो क्या ये चेतना जानवरों में नहीं है? नहीं, ये चेतना जानवरों में भी है। जानवर भी अपने परिवार की रक्षा करता है, तो उसका भी परिवार को लेके धर्म होता है। आपने देखा होगा जब कोई जानवर बच्चे देता है तो उस समय बहुत, अगर आप उसके पास जाओगे तो भले ही वो साधारण सा जानवर हो, लेकिन वो काटने के लिए आएगा आपको, है ना। तो परिवार की रक्षा करना ये भी जानवरों में है। तो ये दूसरा धर्म है। ये हालांकि ये पहले वाला जो धर्म है, शरीर की रक्षा करने वाला, उससे ऊपर ये चेतना है, तो उससे श्रेष्ठ है। लेकिन क्या इतना काफी है? नहीं। फिर आपने देखा होगा कई लोग हैं वो समाज सेवा करते हैं, समाज सेवा करते हैं या और, और अच्छे कार्य कर रहे हैं समाज के लिए, ठीक है। तो ये जो चेतना है ये इससे ऊपर आ गई है ना। तो आपने देखा होगा कई लोग अपने परिवार का त्याग कर देते हैं, परिवार का भी त्याग कर लेते हैं समाज सेवा के लिए, ठीक है। तो ये चेतना थोड़ी जानवर, जानवरों से तो ऊपर है कम से कम, है ना। तो अपने परिवार से थोड़ा ऊपर सोचना, समाज के विषय में सोचना, तो ये चेतना उससे ऊपर है। लेकिन इन चेतनाओं में हम क्या देख रहे हैं, जैसे जैसे हम ऊपर बढ़ते जा रहे हैं, पीछे वाली जो चेतना है, पीछे वाले जो धर्म है वो छूटते जा रहे हैं। और जब परिवार के बारे में सोचा तो शरीर के बारे में कम सोचा, उसके बाद थोड़ी और ऊपर हमारी चेतना होती है और थोड़ा और ऊपर अगर हम सोचे धर्म, समाज के लिए जो धर्म है उसके बारे में जब हम सोचते हैं तो फिर परिवार के बारे में जो धर्म है और शरीर के बारे में धर्म उसको भूल जाते हैं। तो इन धर्मों में ऐसा हो रहा है। लेकिन क्या कोई ऐसा तरीका है जिससे सारे धर्म पूर्ण हो जाए? ठीक है, इसमें हम देख रहे हैं ना, एक का पालन कर रहे हैं तो दूसरे का नहीं हो पा रहा है। तो क्या कोई ऐसा धर्म भी है जिससे सारे धर्म परिपूर्ण हो जाए? हाँ, तो भगवान बोल रहे हैं क्या, सर्वधर्मान परित्यज्य मामेकम शरणम व्रजा। तो भगवान की भक्ति ही ऐसी है जो कि वास्तव में धर्म है, ठीक है। इसीलिए भगवान की भक्ति को परो धर्म बोला गया है। तो जब हम भगवान की भक्ति करते हैं तो जो नीचे वाले जितने भी धर्म है, ठीक है, समाज की सेवा करना और परिवार की और अपने शरीर के बारे में सोचना, ये सारी चीजें, सारे धर्म पूर्ण हो जाते हैं उसी में, ठीक है, भक्ति में पूर्ण हो जाते हैं। कैसे? जैसे कि मैं आपको उदाहरण देता हूँ रावण का, रावण का और विभीषण का। तो विभीषण ने क्या किया, अपना परिवार भी त्याग दिया उसने और अपना देश भी त्याग दिया उसने, है ना, और अपने शरीर की भी परवाह नहीं की उसने, ठीक है, सब त्याग दिया उसने, सारे धर्म त्याग दिए। और उसने क्या किया, भगवान Ram की शरण में वो चला गया विभीषण, ठीक है, उसने सारे धर्म त्याग दिए, है ना, भगवान की शरण में चला गया। लेकिन अंत में क्या हुआ, अंत में उसका शरीर भी स्वस्थ रहा, उसका परिवार भी बच गया, है ना, उसका परिवार को कुछ नहीं हुआ, उसके देश की भी रक्षा हो गई, है ना, उसके देश को अच्छा राजा मिल गया विभीषण, ठीक है। तो इस प्रकार हम देखते हैं भगवान की शरण में अगर हम जाते हैं तो जितने जो नीचे के जो धर्म है वो सारे पूर्ण हो जाते हैं, ठीक है। इसीलिए जो भगवान की भक्ति है उसको वास्तविक धर्म यानी परो धर्म बोला गया है, ठीक है। तो भागवतम में भी ऐसा आता है क्या, सवय पुंसा परो धर्म यतो भक्तिर अधोक्षजे, ठीक है। सारे धर्मों में सबसे श्रेष्ठ क्या है? भगवान की भक्ति, परो धर्म है। अहेतु की, क्यों? क्योंकि ये बिना किसी कारण के होती है। बाकी जितने भी धर्म है उसमें क्या है, कहीं ना कहीं हम शरीर से जुड़कर अपने विषय में सोच रहे हैं, शरीर से ही जुड़े हैं सारे धर्म, परिवार भी शरीर से जुड़ा है, ठीक है। और जो हमारी जितनी भी चेतना है, है ना, उसमें हम शरीर से संबंधित ही अपने आप को देख रहे हैं, ठीक है। लेकिन भक्ति क्या अहेतु की, बिना कारण के होती है, अप्रताहिता, कभी भी रुकती नहीं है, कभी भी खत्म नहीं होती, भले ही शरीर भी चला जाए फिर भी भक्ति चलती रहती है। तो इसीलिए जो असली धर्म है वो क्या है, भगवान की भक्ति, है ना। क्योंकि बाकी धर्म किससे जुड़े हैं? शरीर से जुड़े हैं, ठीक है। और भगवान की भक्ति चलती रहती है शरीर त्यागने के बाद भी। यथात्मा सुप्रसीदति, और इससे आत्मा को बहुत ही ज्यादा आनंद आता है, ठीक है। इसीलिए जब आप भागवतम पढ़ेंगे तो भागवतम में शुरुआत ही हो रही है, शुरुआत ही किससे हो रही है? धर्मा प्रोजित कैटवा, यानी जितने प्रकार के सारे धर्म है ये क्या है, नकली धर्म है, कैटव धर्म यानी नकली धर्म है, इनका त्याग करो, ठीक है। तो असली धर्म क्या है, भगवान की शरणागति। तो भगवान क्या बोलते हैं फिर, अहम त्वाम सर्व पापेभ्यो मोक्षयिष्यामि मा शुच। तो इस प्रकार जब तुम मेरी शरण में आओगे तो मैं क्या करूंगा, तुम्हें सारे पापों से मुक्त कर दूंगा, ठीक है। तो हमें जानना है कि केवल भगवान ही हमें पापों से मुक्त कर सकते हैं और कोई भी नहीं कर सकता। भगवान का एक और नाम भी है, क्या, मुकुंद। मुकुंद का अर्थ क्या होता है, जो मुक्ति देने वाला है संसार से, ठीक है। तो केवल भगवान ही कर सकते हैं। तो लेकिन आगे भगवान ने बोला है, जो दो शब्द बोले वो बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण है इसमें, वो क्या है, माँ सुचा, यानी डरो मत। अब भगवान ने ऐसे क्यों बोला इसमें डरो मत? क्योंकि भगवान को पता है कि भगवान की शरणागति कोई आसान कार्य नहीं है, ठीक है। सभी चीज त्याग के भगवान की शरणागति कोई आसान बात नहीं है। इसीलिए भगवान ने अंत में बोला है विशेषतः माँ सुचा, डरो मत, क्योंकि जब तुम भगवान बोले मेरी भक्ति करोगे तो उसमें विघ्न भी आएंगे, बाधाएं भी आएंगी मेरी शरणागति में। इसीलिए भगवान बोले डरो मत, लेकिन तुम डरना बिल्कुल भी मत, ठीक है। तो जैसे कि कल हमने बलि महाराज के बारे में भी सुना, तो बलि महाराज ने अपना सब कुछ भगवान पे न्योछावर कर दिया, सब कुछ, अपना शरीर भी भगवान को दान दे दिया, अपना राज्य भी भगवान को दान दे दिया, सब कुछ जो भी उनके पास था। तो क्या ये आसान बात है? विभीषण ने सब चीज त्याग के भगवान की शरणागति ली, तो क्या ये आसान बात थी? नहीं थी, है ना। भगवान की शरणागति आसान नहीं है, इसीलिए भगवान बोले माँ सुचा, लेकिन तुम्हें डरना बिल्कुल भी नहीं है, मैं तुम्हारे हमेशा साथ हूँ, ठीक है। तो ये भगवान ने इस श्लोक में बताया।
आगे भगवान क्या बोलते हैं? यह गुह्य ज्ञान उनको कभी भी ना बताया जाए जो ना तो संयमी है, ना एकनिष्ठ है, ना भक्ति में रत है, ना ही उसे जो मुझसे द्वेष करता हो। और जिसके मन में भगवान की श्रद्धा नहीं है, उसको आप कितना भी बता लो Bhagwad Gita के बारे में, उसकी समझ में नहीं आएगी। तो कई लोग बोलते हैं कि धृतराष्ट्र ने भी तो Bhagwad Gita सुनी तो वो क्यों नहीं भक्त बन गया? ठीक है, अर्जुन ने भी सुनी, क्यों? क्योंकि उसकी श्रद्धा नहीं है भगवान में, है ना। तो जिसकी श्रद्धा नहीं है वो कितना भी सुन ले वो Bhagwad Gita के ज्ञान को नहीं समझ पाएगा। इसीलिए भगवान ने शुरू में ही बोला चौथे अध्याय में, क्या Bhagwad Gita को समझना है तो उसके लिए क्या योग्यता है? भक्तो असी में सखा चेती। उसके लिए भगवान का भक्त होना बहुत ही ज्यादा आवश्यक है, ठीक है। तो जिसकी भगवान में श्रद्धा है उसे अगर हम Bhagwad Gita का ज्ञान दे उसकी समझ में आएगा, ठीक है। जो व्यक्ति भक्तों को यह परम रहस्य बताता है वह शुद्ध भक्ति को प्राप्त करेगा और अंत में वह मेरे मेरे पास वापस आएगा। तो अभी भगवान बोल रहे हैं कि जो ये Bhagwad Gita का ज्ञान सबको बताएगा वो मेरे पास आएगा। तो हमें क्या करना है? Bhagwad Gita का ज्ञान सुन के बैठ नहीं जाना है, ठीक है। इसका जितना हो सके प्रचार करना है, है ना। यह भगवान स्वयं बोल रहे हैं इसमें कि Bhagwad Gita के ज्ञान का प्रचार जो करेगा वो क्या है? वो मेरे पास आएगा। इस संसार में उसकी अपेक्षा कोई अन्य सेवक ना तो मुझे अधिक प्रिय है और ना कभी होगा। तो भगवान बोले जो Bhagwad Gita का प्रचार कर रहा है उससे प्रिय इस संसार में मुझे कुछ भी नहीं है, ठीक है। तो आप देखो, अगर मान लो आपने कोई बुक लिखी है ना, आपने कोई एक पुस्तक लिखी छोटी सी, और अगर कोई उसका प्रचार कर रहा है तो आपको कितना आनंद मिलेगा, है ना। आप सोच के ही इतना खुश हो रहे होंगे अभी, है ना, कि आपने एक बुक लिखी, कोई उसको बांट रहा है। तो भगवान भगवान ने जो Bhagwad Gita बोली है, ठीक है, हमारे कल्याण के लिए, उसका जब हम प्रचार करते हैं तो आप समझ नहीं सकते, भगवान बोल रहे हैं उसके अलावा उसके सिवा मुझे कोई और प्रिय है ही नहीं इस संसार में, ठीक है। तो हमें क्या करना है, Bhagwad Gita का जितना ज्यादा हो सके इसका प्रचार करना चाहिए, या फिर इसका जो प्रचार कार्य है इसमें हमें सहायता करनी चाहिए। अगर आपसे प्रचार नहीं हो रहा कोई बात नहीं, तो जो प्रचार कर रहे हैं उनकी सहायता आप लोग कर सकते हैं, ना। और मैं घोषित करता हूँ कि जो हमारे इस पवित्र संवाद का अध्ययन करता है वह अपनी बुद्धि से मेरी पूजा करता है। तो जब हम Bhagwad Gita पढ़ते हैं तो एक तरह से हम क्या कर रहे हैं, अपनी बुद्धि से भगवान की पूजा कर रहे हैं उस टाइम जब हम पढ़ रहे हैं Bhagwad Gita को। और जो श्रद्धा समेत और द्वेष रहित होकर इसे सुनता है वह सारे पापों से मुक्त हो जाता है और उन शुभ लोकों को प्राप्त होता है जहां पुण्यात्माएं निवास करती हैं। तो भगवान की वाणी में इतनी शक्ति, इतनी शक्ति है कि केवल सुनने मात्र से ही कुछ नहीं करना आपको, ठीक है। तो भगवान की जो भक्ति है उसमें नवधा भक्ति में पहला क्या है, श्रवणम, है ना। पहला ही जो पहली विधि है जो भगवत प्राप्ति की वो क्या है, श्रवणम। केवल सुनने मात्र से ही आप भगवत प्राप्ति कर सकते हो। जैसे परीक्षित महाराज थे, उनको जब पता लगा कि सात दिन में उनकी मृत्यु होने वाली, तो उन्होंने क्या किया? क्या उन्होंने ज्ञान योग किया? क्या उन्होंने कर्म योग किया? अष्टांग योग किया? नहीं, कुछ भी उन्हें बचा नहीं सकता था सात दिन में। केवल भक्ति ही एक ऐसा तरीका था। और उसमें भी उन्होंने क्या किया? केवल श्रवण किया, कुछ नहीं किया, बस केवल ध्यान से श्रवण किया और उसी से वो मुक्त हो गए, ठीक है, भगवत धाम को प्राप्त हुए। तो अगर हम भगवान की वाणी को ध्यान से सुनेंगे तो इससे क्या होगा? केवल सुनने मात्र से ही हमारे सारे पाप नष्ट हो जाएँगे अगर हम ध्यान से सुनेंगे, और भगवत प्राप्ति हमें हो जाएगी, ठीक है। तो इतनी इतनी शक्ति है भगवान के वाणी में, ठीक है। अब आगे अर्जुन ने क्या बोला? तो भगवान ने तो बोल दिया अर्जुन को कि अर्जुन यथा इच्छसी तथा कुरु, जैसी तुम्हारी मर्जी अब तुम करो। तो क्या अर्जुन ने क्या किया फिर? वो हमें सीखना है और हमें उसी का पालन करना है, ठीक है। तो अर्जुन ने जिस प्रकार Bhagwad Gita को समझा, हमें भी उसी तरह समझना है। तो अर्जुन ने क्या समझा? अर्जुन उवाच नष्टो मोह स्मृति लब्धा त्वत्प्रसादान्मयाच्युत्या स्थितो अस्मि गत संदेह करिष्ये वचनम तव। अर्जुन ने कहा, हे कृष्ण, हे अच्युत, अब मेरा मोह दूर हो गया। ठीक है, अर्जुन का मोह दूर हो गया, आपके अनुग्रह से मेरी स्मरण शक्ति वापस मिल गई है। ठीक है, तो अर्जुन का जो संबंध था भगवान से, उसे पता लग गया कि मैं क्या हूँ, भगवान का सेवक हूँ, भगवान का भक्त हूँ। तो Bhagwad Gita की यही शक्ति है, इससे हमें पता लग जाती है हमारी वास्तविक स्थिति क्या है। ठीक है, हमारा अहंकार दूर हो जाता है और हमें समझ में आ जाता है Bhagwad Gita से कि वास्तव में हम लोग क्या हैं, भगवान के भक्त हैं। अब मैं संशय रहित तथा दृढ़ हूँ और आपके आदेशानुसार कर्म करने के लिए उद्युत हूँ। तो भगवान ने क्या बोला? यथा इच्छसी तथा कुरु। लेकिन अर्जुन ने क्या बोला? करिष्ये वचनम तवा, जो आपने बोला मैं वही करूंगा। ठीक है, तो हमें भी Bhagwad Gita पढ़ने के बाद जो भगवान ने बोला है इसमें उसका पालन करना है अपने जीवन में, केवल सुनना नहीं है Bhagwad Gita को। आगे संजय ने क्या बोला फिर? संजय ने कहा, इस प्रकार मैंने कृष्ण तथा अर्जुन के अर्जुन इन दोनों महापुरुषों की वार्ता सुनी और यह संदेश इतना अद्भुत है कि मेरे शरीर में रोमांच हो रहा है। तो अब जो संजय हैं वो ये बात किसको बता रहे थे? धृतराष्ट्र को बता रहे थे। तो वो बोले कि ये बात मैंने जब से, जब से सुनी है, क्या हो रहा है, मेरे शरीर में रोमांच हो रहा है। बहुत ज्यादा हर्षित हो जाते हैं संजय Bhagwad Gita को सुन के और अपने Guru को धन्यवाद करते हैं। व्यास की कृपा से मैंने यह परम गुह्य बातें साक्षात योगेश्वर कृष्ण के मुख से अर्जुन के प्रति कही जाती हुई सुनी। हे राजन, जब मैं कृष्ण तथा अर्जुन के मध्य हुई इस आश्चर्यजनक तथा पवित्र वार्ता का बारंबार स्मरण करता हूँ तो प्रतिक्षण आह्लाद से गदगद हो उठता हूँ। तो जो संजय हैं पहले अपने Guru का धन्यवाद करते हैं व्यासदेव जी का, कि जिन्होंने मुझे दिव्य दृष्टि दी जिसके कारण मैं Bhagwad Gita सुन पाया। और ऐसा नहीं है कि बस उन्होंने सुन ली, वो क्या कर रहे हैं, बार बार जो भगवान ने बोला, भगवान ने इतनी अच्छी अच्छी चीजें बोली हैं कि वो बार बार उन्हीं के बारे में सुन रहे हैं, ठीक है, बार बार उन्हीं का स्मरण आ रहा है उनको और बहुत ज्यादा खुश हो रहे हैं।
उसके बाद अंत में क्या बोलते हैं वो? संजय क्या बोलते हैं अंत में? यत्र योगेश्वर कृष्णो यत्र पार्थो धनुर्धरा तत्र Shri विजयो भूतिर दुर्वो नीतिर्मतिर्मम। जहाँ योगेश्वर कृष्ण है और जहाँ परम धनुर्धर अर्जुन है, वहीं ऐश्वर्य, विजय, अलौकिक शक्ति तथा नीति भी निश्चित रूप से रहती है, ऐसा मेरा मत है। तो इसके साथ अंत में संजय ने क्या बोल दिया? सबसे पहले तो भगवान को योगेश्वर कह के बुलाया गया। योगेश्वर का मतलब क्या है? कोई भी योगी हो सकता है, महायोगी हो सकता है, ठीक है, योगी हो सकते हैं, लेकिन योगेश्वर अर्थात योग के ईश्वर कौन है? भगवान कृष्ण, ठीक है। सारे योग हमें वहीं ले जाते हैं, भगवान की शरण में ही ले जाते हैं, भगवान की भक्ति की तरफ ही हमें ले जाते हैं, ठीक है। तो योग का अंतिम लक्ष्य क्या है? भगवान की शरणागति। उसके बाद इसमें बोला गया कि जहाँ भगवान है और उनके भक्त हैं तो वहां पे क्या है? पूर्णता है, वहां पे परफेक्शन है, ठीक है। वहां पे वहां पे विजय है, वहां पे ऐश्वर्य है और वहीं पे अलौकिक शक्ति और नीति है। जहाँ पे भगवान और भक्त है वहां पे सब चीज है, ठीक है। ये अर्जुन, ये अंत में किसने बोल दिया? संजय ने बोल दिया। तो इसी के साथ ही अध्याय समाप्त होता है Bhagwad Gita का। अंत में प्रभुपाद जी क्या बोलते हैं? जहां कृष्ण तथा अर्जुन उपस्थित है वहीं संपूर्ण Shri होगी। युद्ध को यह निर्णय करना था कि संसार पर शासन कौन करेगा। संजय ने भविष्यवाणी की कि सत्ता युधिष्ठिर के हाथ में चली जाएगी। तो संजय ने साफ साफ एक तरह से बोल दिया, संजय ने बोल दिया ना, जहां कृष्ण है और अर्जुन है वहीं पे विजय है। इसका मतलब क्या हुआ कि युद्ध में विजयी कौन होने वाला है? युद्ध में अर्जुन विजयी होने वाले हैं, क्योंकि वे न केवल पुण्यात्मा तथा पवित्र आत्मा थे, अपितु वे कठोर नीतिवादी थे। तो जो संजय थे वो भगवान के भक्त थे, ठीक है, व्यासदेव जी के वो शिष्य थे। उन्होंने जीवन भर कभी असत्य भाषण नहीं किया था, तो उन्होंने हमेशा सत्य ही भाषण किया था। तो यहाँ पे वो इसीलिए उन्होंने सत्य बोल दिया कि अब किसकी विजय होने वाली है? अर्जुन की। क्यों? क्योंकि भगवान स्वयं उसके साथ है। भगवान और भक्त जहाँ है विजय वहीं पे होगी। Bhagwad Gita से हम यह समझ सकते हैं कि ज्ञान तथा ध्यान द्वारा अपनी अनुभूति एक विधि है, लेकिन कृष्ण की शरणागति सर्वोच्च सिद्धि है। यह Bhagwad Gita के उपदेशों का सार है कि पूर्ण कृष्ण भावना भावित होकर भक्ति में कृष्ण की शरणागति गुह्यतम उपदेश है। यही अठारहवें अध्याय का सार है। तो इतनी सारी चीजें बताने के बाद अंत में भगवान ने क्या बोल दिया? सर्वधर्मान परित्यज्य मामेकम शरणं व्रज। तो Bhagwad Gita का सार क्या है? भगवान की शरणागति। Bhagwad Gita में पांच प्रमुख विषयों की व्याख्या की गई है। तो जैसे हमने आरंभ में भी पढ़ा था, Bhagwad Gita में पांच विषय बताए गए हैं। भगवान, ठीक है, ईश्वर, और दूसरा क्या है? प्रकृति, उसके बाद जीव, ठीक है, जीवात्मा क्या है, और प्रकृति में क्या आता है? तीन गुण क्या है प्रकृति के, ठीक है। उसके बाद काल के विषय में भगवान ने बताया, और फिर कर्म के विषय में, ठीक है।
तो Bhagwad Gita हमें इन पांच विषयों के बारे में बताती है और अंत में क्या बताती है? सब कुछ भगवान कृष्ण पर आश्रित है। जीव अपने मूल स्वरूप में शुद्ध आत्मा है, वह परमात्मा का एक परमाणु मात्र है। क्योंकि सारे जीव कृष्ण की तटस्था शक्ति हैं, अतएव उनका संसर्ग भौतिक शक्ति अपरा या आध्यात्मिक शक्ति से होता है। तो हमने पढ़ा था भगवान की दो तरह की शक्तियां होती है, अपरा और परा। तो हम लोग यानी जीवात्मा जो है वो क्या है? भगवान की पराशक्ति है, है ना, शुद्ध है। लेकिन क्या होता है, जैसी वो भौतिक संपर्क, भौतिक प्रकृति के संपर्क में आते हैं, वो अपने आप को भौतिक ही मान बैठता है, ठीक है। तो जैसी वो भगवान की अपरा शक्ति के संपर्क में आता है, वो भी अपने आप को जड़ मान बैठता है, ठीक है। तो हम क्या है, हम चेतन है, लेकिन जैसे हम जड़ वस्तुओं के संसर्ग में आते हैं, हम भी अपने आप को आत्मा ना मानकर शरीर मान बैठते हैं। दूसरे शब्दों में जीव भगवान की पराशक्ति पराशक्ति से है, अतएव उनमें किंचित स्वतंत्रता रहती है। इसी के कारण हमारे अंदर एक स्वतंत्र इच्छा रहती है हमेशा, क्योंकि भगवान के अंदर स्वतंत्र इच्छा है और हम क्या है, हम भगवान के अंश है, इसीलिए हमारे अंदर भी स्वतंत्र इच्छा है। लेकिन क्योंकि हम भगवान के अंश हैं सूक्ष्म, इसीलिए हमारी जो स्वतंत्रता है वो भी सूक्ष्म है। इस स्वतंत्रता के सदुपयोग से ही वह कृष्ण के प्रत्यक्ष आदेश के अंतर्गत आता है और अपनी सामान्य दशा को प्राप्त होता है। तो हमारे पास हमेशा स्वतंत्रता है कि हम या तो माया को चुने या कृष्ण को चुने, ठीक है। तो Bhagwad Gita हमें बताती है कि हमें किस प्रकार से जीवन में चुनाव करना है। तो हमें किसका चुनाव करना है? भगवान का, ठीक है। करिष्ये वचनम तवा, यानी भगवान ने जो बोला हमें उनका पालन करना है। तो इसी के साथ Bhagwad Gita अठारह दिवसीय सत्र का समापन होता है। Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Ram Hare Ram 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 Hare Hare. तो एक कोर्स समाप्त हो चुका है और समाप्त नहीं हुआ ये कोर्स, क्योंकि Bhagwad Gita कभी भी समाप्त नहीं होती, सनातन ज्ञान है। तो ये दोबारा से अगले महीने आरंभ होगा। आप अगले महीने दोबारा से ज्वाइन कर सकते हैं, कितनी भी बार आप कर सकते हैं, ये बिल्कुल फ्री है, ठीक है। इसमें बस आपको अपना समय देना है और अपनी श्रद्धा देनी है, बस दो ही चीज। ओके, सबको अच्छा लगा। खुशबू माता जी को भी, हाँ, खुशबू माता जी भी काफी बार लोग सुन रहे हैं इसको। तो खुशबू माता जी होगी और प्रेम प्रभु जी हो गए, आरती माता जी होगी, नैना माता जी, पीयूष हो गया, ध्रुव हो गए, मंत्रिता, ये सब लोग हाँ, काफी बार सुन चुके हैं Bhagwad Gita को। ओके, तो कोई अपना फीडबैक देना चाहता है, आपको कैसा लगा, आ, इसमें कोई सुधार की अगर आवश्यकता है, आ, क्योंकि आ, हो सकता है आपको कुछ चीजें इसमें ऐड करनी हो, और कैसा लगा आपको आप ये भी बता सकते हैं, ठीक है। और आपके कोई डाउट है आप वो भी पूछ सकते हैं, तो आप अपना फीडबैक भी दे सकते हैं। उसके बाद हम आ, इस सत्र का अंत करते हैं। ओके, आ, खुशबू माता जी को भी अच्छा लगा, आ, सभी सानवी माता जी को भी अच्छा लगा, आ, अंजलि माता जी को भी बहुत पसंद आया, भावना माता जी भी बोली है उनको भी अच्छा लगा, कल्पेश प्रभु जी को भी। आ, भावना माता जी आशीर्वाद भी दे रही है, आ, तो आपके आशीर्वाद की बहुत आवश्यकता है क्योंकि आप सभी लोग सीनियर हो, तो आपकी आशीर्वाद की भी आवश्यकता है। और हो सकता है अभी हमसे त्रुटि हो रही हो, अभी हम लोग सीख ही रहे हैं सब। ओके, कुसुम माता जी को भी अच्छा लगा, सुमेधा माता जी को भी, अवेश प्रभु जी, मोनिका माता जी, योगी प्रभु जी, सबको अच्छा लगा। हाँ, नैना माता जी बोलिए हर बार उन्हें कुछ सीखने को मिल रहा है। हाँ, वो भी काफी बार कर चुकी हैं, शायद चौथी बार वो लोग कर रहे हैं। अभिजय प्रभु जी को भी अच्छा लगा, प्रियंका माता जी को। ओके, नेक्स्ट नेक्स्ट मंथ हाँ लिंक आ जाएगा, आप लोग दोबारा से एनरोल कर सकते हैं अंजलि माता जी। ओके, सभी को काफी अच्छा लगा। हाँ, बीच में काली चरण प्रभु जी, ठीक है, अगर बीच में कुछ कार्य आ जाता है तो आप कर सकते हैं, तो आप वहीं से कंटिन्यू कर सकते हैं जपा। ठीक है, रिकॉर्डिंग ग्रुप में भेज दी जाएगी कल्पेश प्रभु जी, आप देख सकते हैं यूट्यूब पे। ओके, हाँ, आरती माता जी बोल रही है सभी को बहुत बहुत शुभकामनाएं लेवल वन करने के लिए। ओके, तो काफी चालीस से ऊपर मैसेज हो चुके हैं, तो सभी को लगभग अच्छा ही लगा, किसी का कोई फीडबैक नहीं है। कोई अगर अपना एक्सपीरियंस शेयर करना चाहता है, अनुभव, तो वो भी आप बता सकते हैं, आपके जीवन में कुछ सुधार आया हो, कुछ आपने अलग सीखा हो। हरे कृष्णा पीयूष, आप कुछ बताना चाहते हैं? पीयूष भी काफी बार कर चुके हैं कोर्स।
हरे प्रभु
जी जी,
प्रभु जी अगले अगला क्लास का अगर आप जिसमें पढ़ाओगे वो बता दीजिएगा या फिर अगला क्लास का ही लिंक भेज दीजिएगा ना एक दिन पहले।
ठीक है ठीक है, तो पीयूष को लिंक मिल जाएगा, आ, मैं भेज दूंगा आपको, ठीक है, आपके नंबर पे। हरे कृष्णा सब आ, योगी प्रभु जी।
हरे कृष्णा प्रभु जी, बस ये कहना चाहता हूँ कि आपकी वाणी में कुछ ऐसा जादू है कि बंधे रहे हम अट्ठारह दिन, एक दो दिन मिस भी किया, पर अगले दिन फिर यूट्यूब पे सुनने की ये थी कि मिस हो गया है तो किसी कार्यवश अगर मिस हो गया था तो अगले दिन सुबह सुना, और इतनी दफा कोशिश की है यूट्यूब पे पहले भी सुनने की, यूट्यूब पे बहुत वीडियोस हैं, पर ऐसा कनेक्शन पहले नहीं बना। और ऐसी कई चीजें हैं जो हम वैसे जनरली सोचते ही नहीं अपना कि हम ये ठीक कर रहे हैं गलत कर रहे हैं, तो लगता है कुछ क्लैरिटी तो आई है, अब उसमें धीरे धीरे दोबारा करेंगे और क्लैरिटी आएगी। तो आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
जी, धन्यवाद आप सभी का आ, कि आपने इतनी श्रद्धा के साथ सुना, क्योंकि आ, बहुत ही कम लोग बचे लास्ट में, तो आपकी श्रद्धा ही है जिसके कारण आप सबने ये पूरा किया।
ओके, ऐसी श्रद्धा आप बनाए रखिए और भक्तों के संग में रहिए हमेशा, चाहे कुछ भी हो जाए, भक्तों का संग मत छोड़िए। हाँ जी नदिया माता जी, हरे कृष्णा।
हरे कृष्णा गुरु जी, दंडवत प्रभु जी। पहले तो आपको
धन्यवाद, प्रणाम माता जी।
अ, प्रभु जी, अ, मैं भी जो है बारह तेरह साल की उम्र से ISKCON से जुड़ी हुई हूँ और मुझे अट्ठारह साल हो गए लगभग अ, ISKCON में जो है सेवा देते हुए, या मतलब दीक्षा भी हो गई मेरी।
जी जी।
पर प्रभु जी मैंने गीता जी के ऊपर इतना डीपली लेक्चर कहीं नहीं सुना अभी तक।
जी जी।
बहुत अच्छा, मतलब आपका एक्सप्लेन करने का तरीका और इतनी सारी बातें मैंने नहीं जानी जो मैं अभी तक अपने जीवन में नहीं जान पाई। और मुझे तो ऐसा लगता है अगर ये नहीं सुना तो दिन की शुरुआत ही नहीं हुई। मतलब बहुत ही बहुत ही अच्छा लगा प्रभु जी। मैं आगे भी नेक्स्ट जो है ज्वाइन करूंगी उसका।
जी जी, धन्यवाद माता जी। सब प्रभुपाद जी के वचन है और इसमें हमारा कोई भी श्रेय नहीं है। तो अभी हम लोग सीख ही रहे हैं, मैं अभी अभी स्टूडेंट ही हूँ, तो अभी हम लोग लर्निंग स्टेज में हैं, तो आपकी सहायता की बहुत आवश्यकता है सबके। जी सपना माता जी, हरे कृष्णा।
हरे कृष्णा प्रभु जी।
जी माता जी।
अम, मैं थोड़ा सा एक्सपीरियंस ये शेयर करना चाहूंगी कि जब अ, हम लोग एक्चुअली जहाँ एक तो कोरोना है और जहाँ पर हम लोग रहते हैं तो किसी से मिलना जुलना कुछ नहीं हो पाता। तो पहले अ, बीच में इतनी ज्यादा नेगेटिविटी हो रही थी, निराशा सी हो रही थी, सब कुछ अच्छा है लेकिन एक होता है ना अंदर से खालीपन लगता था।
जी।
फिर जब फेसबुक में इसका देखा तो ज्वाइन किया, तो सबसे पहले नामानिष्ठा अ, दास प्रभु जी का मुझे सौभाग्य मिला उनकी क्लासेस ज्वाइन करने का। और उसको ज्वाइन करने के बाद मतलब मुझे नहीं पता कि मुझे कुछ समझ में आया या नहीं आया पहली क्लास में, लेकिन इतना ज्यादा पॉजिटिव मुझे फील हुआ है कि मैं आपको बता नहीं सकती। मतलब मैं अब कभी चाहती नहीं हूँ कि श्रीमद् Bhagwad Gita भगवान ऐसा कुछ करे कि मैं इसको छोड़ूं, इसी से जुड़े रहना चाहती हूँ। और उसी के बाद फिर मैंने आपका ये लिंक भी ज्वाइन किया और फिर इस क्लासेस में भी और भी ज़्यादा जो होता है पॉजिटिविटी आ रही है। और आपका जो बताने का तरीका है इतना सिंपल, इतना सादगी से आपने एकदम डीपली समझाया कि क्वेश्चन भी जो आते थे वो अपने आप ही लगता था कि अच्छा इसका आंसर ये हो सकता है। जो धीरे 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 आप बहुत ही अच्छा आप तरी-, आपने समझाया, जो मुझे और भी ज्यादा गीता को समझने के लिए अंदर से उत्सुकता है। तो आपका बहुत बहुत धन्यवाद प्रभु जी कि आपने इतने अच्छे से हम सबको टाइम दिया और हमारी जो नेगेटिविटी है उसको दूर करने में हमारी सहायता करी। और जो इतने सालों की जो धूल है जो हमारे मन पे चढ़ी हुई है, मुझे नहीं लगता कि वो दो ही क्लासेस में हट पाएगी। उसे हटाने के लिए हमें बहुत प्रयास करने पड़ेंगे। तो उसके लिए हमें भी आपका एज के अकॉर्डिंग नहीं बोल रही, लेकिन आपकी जो अच्छे आपने जो कमाया है उसकी, उसके अकॉर्डिंग हमें आशीर्वाद दीजिए कि हम आगे बढ़ सके और बहुत बहुत धन्यवाद। और जो श्रीमद् Bhagwad Gita का हमने ऑर्डर दिया था वो श्रीनगर पहुंच गया है, अभी डिलीवर तो नहीं हुआ है लेकिन पहुंच जाएगा मुझ तक ना।
जी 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 जी।
हाँ जी।
ओके, धन्यवाद।
जो हमने
जी माता जी।
और एक, एक क्वेश्चन और पूछना था, जो हमने ये, अ, क्विज ज्वाइन करी थी, इसका जो certificate है क्या इसमें नाम लिखा हुआ आता है या ऐसे ही क्वेश्चन मार्क वाला आता है?
जी जी, इस नहीं, इसमें अभी वो डमी certificate है, तो अभी जब आप कंप्लीट करोगे उसमें आपका नाम आ जाएगा ऑटोमेटिकली।
हाँ जी, अच्छा।
जी जी।
बहुत बहुत धन्यवाद प्रभु जी, आगे भी आपकी क्लास ज्वाइन करना चाहूंगी मैं।
जी माता जी, धन्यवाद। आप सब लोग जुड़े रहिए और इसी श्रद्धा से भक्ति करते रहिए। और ये सारे प्रभुपाद जी के वचन है, तो सारा क्रेडिट जाता है प्रभुपाद जी को इसका, जिन्होंने Bhagwad Gita का इतना प्रचार किया कि हम लोगों को आज घर बैठे बैठे ही Bhagwad Gita का लाभ प्राप्त हो रहा है। तो धन्यवाद प्रभुपाद जी का, और प्रभुपाद जी का आशीर्वाद हमारे हमें हमारे साथ हमेशा रहेगा। ठीक है, प्रभुपाद जी ने बोला था I will never die, I will live in my books. मैं हमेशा अपने किताबों के साथ रहूंगा। तो जितना हम पढ़ेंगे उतना हम संग ले सकते हैं, प्रभुपाद जी का आशीर्वाद ले सकते हैं, और और भी अच्छे तरीके से हम भक्ति के विषयों को, जो कि बहुत ही जटिल विषय हैं, उनको हम आसानी से समझ सकते हैं। हरे कृष्णा ललिता माता जी।
हरे कृष्णा प्रभु जी, दंडवत प्रणाम।
जी माता जी, दंडवत प्रणाम। हरे कृष्णा
प्रभु जी बहुत अच्छा लगा, मैं कब से पढ़ रही हूँ जे हमारी क्लासेस भी हो रही हैं, लेकिन जितना मजा और जितनी आसानी से मुझे ये वाला सेशन आपका समझ में आया, बहुत बहुत धन्यवाद प्रभु जी। तो जब ये अगले वाली सात फरवरी से शुरू होगा अगला सेशन इसका,
जी। जी जी, अगले महीने से जब भी मंडे आता है तो वहां से शुरू हो जाता है।
तो उसका लिंक हमें कहाँ से मिलेगा प्रभु जी?
जी, वो ग्रुप में शेयर कर दिया जाएगा आगे का लिंक। जी जी जी, जिसमें आप हो उस ग्रुप में आ जाएगा।
इसी ग्रुप में? तो प्रभु जी इसका जो हमें certificate मिलेगा वो मैंने क्विज सारे किए हैं।
हाँ हाँ, तो वहाँ पे एक ऑप्शन आएगा नीचे डाउनलोड certificate का, उसमें आप क्लिक करेंगे तो डाउनलोड हो जाएगा certificate.
ठीक है प्रभु जी, बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत आनंद आया प्रभु जी, बहुत ज्यादा।
जी जी, धन्यवाद माता जी। ये ऐसी श्रद्धा आप बनाए रखिए और भक्तों से जुड़े रहिए, आगे के कोर्स में भी आप जुड़े रहिए। जी संतोषी माता जी, हरे कृष्णा।
हरे कृष्ण प्रभु जी। प्रभु जी इस बार हम भी लेवल टू दो लेवल वन दो बार कर रहे हैं। इससे पहले स्वामी निष्ठा दास प्रभु जी का हमने किया था। बहुत ही हमको ज्ञान मिला, सीख मिला और बहुत ही आनंद आया, मन संतुष्ट, बहुत खुश हुआ।
बहुत अच्छा लगा। प्रभु जी हम इसको मतलब फिर आगे भी करना चाहते हैं तो प्लीज लिंक डाल दें ग्रुप में।
जी जी, लिंक ग्रुप में भेज दिया जाएगा।
प्रभु जी इतना चेंजेस चेंजेस आया लाइफ में देखिए मैं कब मतलब माला वाला करती भी नहीं थी जपा भी शुरू कर दिया।
धन्यवाद माता जी।
बाकी मतलब बहुत ही अच्छा अंदर से मन खुश होने लगा।
जी हरि बोल, बहुत ही अच्छा। तो भगवान Bhagwad Gita में बोला कि भक्ति कैसी है, प्रत्यक्ष अवगमम, यानी इसकी हम प्रत्यक्ष रूप से अनुभूति कर सकते हैं। भक्ति में आपको ऐसा नहीं है कि कुछ सोचना पड़ेगा, कुछ कल्पना करनी पड़ती है, नहीं ऐसा नहीं। भक्ति भक्ति प्रत्यक्ष है, तो आप सभी अपने जीवन में अनुभव कर सकते हैं भक्ति को। हरे कृष्णा। हरे कृष्णा सूर्य प्रभु जी।
हरे कृष्णा प्रभु जी।
जी प्रभु जी।
और मैं अपने बारे में बताना चाहूँगा कि मेरे को गीता मैं कभी पढ़, बहुत बार पढ़ने की कोशिश किया, लेकिन मुझको डर लगता था। तो पहली बार मेरे अंदर आया कि नहीं, मैं मेरे किसी फेसबुक में मैंने देखा कि आपका ये लिंक मिला, तो, तो मुझे लगा कि एक बार मैं चलो मतलब अटेंड करता हूँ, कुछ तो समझ में जरूर आएगा। और मैं आपको बता दूँ कि जो है कि आपने बहुत सरल तरीके से इतना अच्छी तरह से समझाया कि मेरे को बहुत सारे चीज समझ में आ गया है। लेकिन मतलब गीता जैसी इतनी बड़ी चीज है तो मतलब इतना सब कुछ तो मतलब पता नहीं क्या समझ में चीज समझ में आ गया। और इतना आनंद हुआ कि आपका जो फरवरी सेवन वाला जो है लिंक है व्हाट्सएप ग्रुप में सारे फ्रेंड्स के साथ शेयर कर चुका हूँ, जो कि मतलब अटेंड करना चाहेंगे उसका मतलब जो है कि वो अटेंड करके कुछ ना कुछ तो सीख सकते हो। छोटा बच्चा हो, बड़ा हो, बूढ़ा हो, हर कोई सीख सकता है। तो मतलब इतना जानना रहा है इसमें बहुत अच्छा लगा प्रभु जी, आप अपना ऐसे अच्छा काम करते रहिए।
जी प्रभु जी, हाँ आप सब भी Bhagwad Gita का प्रचार करिए, क्योंकि भगवान इसमें खुद बोल रहे हैं कि उससे प्रिय मुझे कोई भी नहीं है इस संसार में जो Bhagwad Gita का प्रचार करता है। इसीलिए खाली हमें सुनना नहीं है, जितना हो सके इसको लोगों तक पहुंचाना है, ठीक है। ऐसा भगवान खुद बोल रहे हैं, है ना, तो इसीलिए हमें प्रचार करना है। और अलग-अलग लोगों के लिए अलग-अलग कोर्स है। एडल्ट के लिए है, जैसे ये अभी जो कोर्स है एडल्ट के लिए है, इसी तरह यूथ के लिए भी है, इसीलिए इसी तरह जो किड्स हैं बच्चों के लिए भी कोर्स होते हैं, तो आप उनको शेयर कर सकते हैं लिंक, और सभी लोग अपने अपने ग्रुप के अनुसार ज्वाइन कर सकते हैं और सीख सकते हैं अच्छी तरह से। ओके, हरे कृष्णा ललिता माता जी।
हरे कृष्णा प्रभु जी। ये मैं बताना भूल गई, जो आप बाद में रिकॉर्डिंग हमें सेंड होती है ना, वो मेरे जितने अपने मेरे नाउन में है ना, मेरी सिस्टर्स हैं, कजन्स, फ्रेंड सर्कल में सबको भेजती हूँ।
जी जी। जी
उनकी तरफ से भी हरि बोल आपके लिए प्रभु जी। वो सब बड़े खुश हैं सुन के।
जी धन्यवाद माता जी, बहुत अच्छा कार्य आप कर रहे हैं, प्रचार कर रहे हैं Bhagwad Gita का।
वो वो कहते हैं कि हम कब से गीता पढ़ रहे हैं, लेकिन हम इतना डीपली, इतना गहराई में जाके हमें कभी इतनी समझ नहीं आई और ना ही इतनी आनंद आया जितना ये सुन के हमें आता है। जैसे ऐसा लगता है जैसे पूरा समझ में आ गया हो।
जी माता जी तो उनको आप बोलिए अगली बार आप क्लास ज्वाइन कर लीजिए Bhagwad Gita की क्योंकि लाइव हम जब करते हैं तो और ज़्यादा अच्छे से हमें समझ आता है।
हाँ जी प्रभु जी यही मैंने बोला उनको।
जी।
मैंने बोला आप लोग रिकॉर्डिंग सुनती हो जब मैं लाइव जाती हूँ तो मुझे तो आप जब आपसे भी ज्यादा मजा आता है।
हम्म। हाँ।
मैं और मेरे हस्बैंड प्रभु जी बहुत श्रद्धा से सुनते हैं आपका ये।
जी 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 बहुत ही अच्छे माता जी हरि बोल।
जी हरि बोल आपके लिए प्रभु जी एक बारी हरि बोल।
जी माता जी धन्यवाद हरे कृष्णा।
हरे कृष्णा।
ओके राजन प्रभु जी बोल रहे हैं प्रेरणा माता जी से उन्होंने सुना था last year level one complete किया था ये दूसरी बार किया है बहुत ही अच्छा लगा। जी प्रभु जी मैंने भी प्रेरणा माता जी से ही सीखा है और आ, मेरे को भी उन्होंने ही पढ़ाया था जब मैं पिछले साल मैंने ज्वाइन किया था लेवल वन तो प्रेरणा माता जी ने ही सिखाया था। ओके ठीक है तो अभी आ, काफ़ी समय हो चुका है तो आप सब लोग बने रहिए। अगली बार ये ख़त्म नहीं होगा कोर्स ये ख़त्म नहीं हुआ है दोबारा से चालू होगा तो उसमें हम फिर बाकी जो डिस्कशन है उसमें करेंगे ठीक है। तो Bhagwad Gita कितनी भी बार करो कम है कुछ ना कुछ नया सीखने को हर बार मिलता है। और जो ये बोल दे कि मैंने Bhagwad Gita पूरी समझ ली यानी उसने Bhagwad Gita समझी ही नहीं ठीक है। तो Bhagwad Gita को हम पूरा कभी नहीं समझ सकते इसलिए जितनी बार हो सके हमें इसको सुनना चाहिए। अभी भी यहाँ पे कुछ लोग हैं जैसे जितने भी लोग हैं अभी वो आठ आठ बार कई लोग कर चुके हैं इसको ना तो कुछ ना कुछ नया सीखने को उन्हें हर बार मिल रहा है। तो Bhagwad Gita का ज्ञान अनंत है ठीक है। हरि अनंत हरि कथा अनंत भगवान अनंत है और भगवान का ज्ञान भी अनंत है। ओके धन्यवाद चारू शीला माता जी आप सभी का आशीर्वाद देने के लिए जिसकी बहुत ही ज्यादा आवश्यकता है। ओके ध्रुव हरे कृष्णा आप कुछ बोलना चाहते हैं?
हरे कृष्णा भवती।
जी जी।
हरे कृष्णा प्रभु जी।
जी जी।
अ, जी प्रभु जी हमें तो आपकी क्लास बहुत फर्स्ट टाइम से ही बहुत अच्छी लगती है <laughs> ध्रुव को और मुझे। एंड जो भी आप पढ़ाते हो मीन्स जब से फर्स्ट क्लास की है और अभी तक means four five classes attend कर लिए तो जब भी हम क्लासेस करते हैं हमें कुछ भी नया ही सीखने मिलता है।
जी।
ऐसा नहीं लगता कि जब पुरानी क्लास में जो सिखाया था वो अब वापस रिपीट होता है। तो जब भी हम नई जब भी क्लास करते हैं तो ऐसे लगता है कि आपने कुछ नया ही पढ़ाया है तो कुछ नया ही एक्सपीरियंस मिलता है हर क्लास में।
जी माता जी Bhagwad Gita ऐसी है।
और जो आपका जी प्रभु जी और जो आपका एक्सप्लेनेशन करने का तरीका है बहुत ही सिंपल एंड बहुत जल्दी समझ में आ जाता है मीन्स जल्दी एकदम।
जी एक्चुअली प्रभुपाद जी ने जो एग्जाम्पल दिए वो ऐसे ही है उनको उनसे हम अच्छी तरह से समझ सकते हैं। तो ये सब प्रभुपाद जी के ही उदाहरण होते हैं। प्रभुपाद जी ने आ, क्या किया कि कलयुग में आ, जिस तरह लोग हैं उसके हिसाब से एग्जाम्पल दिए।
इसीलिए प्रभुपाद जी ने दोबारा से जितने भी आचार्यों की समरी है उसको लिखा और उसमें जो उदाहरण दिए हैं बहुत ही अच्छे हैं प्रभुपाद जी ने। तो सब क्रेडिट उन्हीं को जाता है।
जी प्रभु जी। ध्रुव जो भी है अपने से और आपका जो भी एक्सपीरियंस मिलता है वो अपने पापा को बताते हैं रोज।
Hare कृष्ण।
<laughs> क्या प्रभु जी ने पढ़ाया था।
अच्छा। ध्रुव अभी से प्रचार में लग गए हैं।
<laughs>
हरि बोल।
हरि बोल।
ओके। पीयूष Hare कृष्णा। हाँ
अरे प्रभु जी और मुझे मेरा क्वेश्चन है कि बुक में जो तुलसी माला लिखी हुई रहती है तुलसी माला होती है या फिर कोई और माला?
हाँ वो शायद तुलसी माला नहीं होगी, नीम माला होगी शायद उसमें। मैं कंफर्म करूँगा, ठीक है? मैं आपको बताता हूँ अभी थोड़ी देर में। ओके तो अब हम इस Bhagwad Gita अठारह दिवसीय इस वाले सत्र का अंत करते हैं और हाँ कोई भी अंत एक नई शुरुआत होती है तो इसके बाद हम नई शुरुआत करेंगे दोबारा से Bhagwad Gita के कोर्स की।
और प्रभु जी।
इसी के साथ हम एंड करते हैं। ध्रुव वैष्णव प्रणाम मंत्र बोलना चाहते हैं। Hare कृष्णा ध्रुव, उसके बाद हम एंड करते हैं।
प्रभुजी वाञ्छाकल्पतरुभ्यश्च कृपा सिन्धु एव च पतितानां पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः। हनुमान कोटि वैष्णव मंदिर की जय। Shri जी की जय।
जय जय। Hare कृष्णा, धन्यवाद आप सभी का। दोबारा मिलते हैं अगले कोर्स में। Hare कृष्णा।